नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
दोस्तों बीपीएससी के prelims को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर रिवीजन के पर्पज से और प्रैक्टिस के पर्पज से ये एमसीक्यूज का पूरा एक संकलन आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। ये मॉक टेस्ट है, आप इसे अटेम्प्ट कीजिएगा और बताइएगा कि आपने खुद से कितने सही किए। तो आइए शुरू करते हैं। BILINGUAL है, दोनों भाषाओं में कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। यहाँ पहले प्रश्न में कहा गया है कि किस मुख्य पाषाणकालीन स्थल से नौ पाषाणकालीन, ताम्र पाषाणकालीन और लौह युग तीनों कालों के जो बस्तियों के अवशेष हैं वो प्राप्त हुए हैं। और उसके साथ दूसरा प्रश्न जुड़ा हुआ है कि किस मुख्य पाषाणकालीन स्थल से मिट्टी के बर्तनों के प्रयोग के जो प्रारंभिक प्रमाण है वो प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ स्थान का नाम दिया है महागरा और गुफकाल, इसके अलावा कोल्डेवा और गुफाल, इसके अलावा महागरा और चौपानी, कोल्डेवा और चौपानी। इसमें से कौन सा विकल्प होगा? तो देखिए कोल्डेवा और चौपानी वाला होगा, जिसे कि आप यहाँ नीचे डी वाले में देख रहे हैं, इसका डी वाला सही होगा। देखिए चौपानी मांडो जो है ये बेलन घाटी वाला जो क्षेत्र है, मतलब चौपानी मांडो बेलन घाटी जो मिट्टी के बर्तन का प्रयोग है उसके प्रारंभिक प्रमाण के तौर पर देखा जाता है। फिलहाल कोल्डिवा को आपने देखा। इसके बाद चलते हैं आगे, दूसरे प्रश्न को देखिए, किस हड़प्पा स्थल से कुत्ते और मानव के साथ दफनाने के प्रमाण प्राप्त होते हैं और सुरकोटदा के खोजकर्ता का नाम भी आपको बताना है। तो राखी गढ़ी और जेपी जोशी होगा, रोपड़ और जेपी जोशी होगा, राखी गढ़ी और अमलानंद घोष होगा, रोपड़ और अमलानंद घोष होगा, या इसमें से कोई नहीं होगा। देख लीजिए, तो इसका बी हो जाएगा, यहाँ पे जो रोपड़ और जेपी जोशी वाला विकल्प है वो सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, सुरकोटदा और जेपी जोशी को अगर आप देखिए तो ये उन्नीस सौ चौंसठ वाला जो इसका विकल्प है वो सही होगा, लेकिन यहाँ पे रोपड़ और जेपी जोशी वाला सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ जेपी जोशी के विषय में कहा गया है कि उन्होंने खोज किसकी की थी, तो सुरकोटदा वाला क्षेत्र। यहाँ तीसरे वाले में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत वेदों के अनुसार वर्ष में छह महीने लंबे दिन और छह महीने लंबी रातों का ब्यौरा देता है और इस सिद्धांत का समर्थक किस, समर्थन किसने किया था, उस समर्थक का भी नाम आपको बताना है। तो यहाँ आर्कटिक क्षेत्र का सिद्धांत और स्वामी दयानंद सरस्वती का नाम आता है, मध्य एशियाई सिद्धांत और स्वामी दयानंद सरस्वती का नाम आता है। इसी प्रकार से बाल गंगाधर तिलक के साथ आर्कटिक और मध्य एशियाई सिद्धांत जुड़ा हुआ है, तो बताइए इसमें से कौन सा होगा। तीसरा जो है इसका करेक्ट आंसर सी होगा, यानी आर्कटिक क्षेत्र और बाल गंगाधर तिलक, ये वाला जो विकल्प है ये सही है। इसके बाद चलते हैं आगे, चौथे प्रश्न को देखिए। चौथे में कहा गया है कि ऋग्वेद का कौन सा मंडल कण्व परिवार से संबंधित है, जो कण्व की फैमिली है उससे जुड़ा हुआ है, और ऋग्वेद की एकमात्र जो शाखा है मतलब बची शाखा, उसका नाम बताइए। तो यहाँ पर कुछ चीजें हैं। अब इसमें देखिए मंडल नंबर नौ दिया हुआ है और शाकाल शाखा है, इसके अलावा मंडल नंबर आठ है और शाकाल शाखा है, मंडल नंबर नौ है और कौथुम है, मंडल नंबर आठ है और कौथुम है। इस प्रकार से ये पेयर बना हुआ है। तो इसमें से कौन सा होगा? इसका बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि मंडल आठवां है और शाकाल शाखा है, ये आप देख रहे हैं। इसके बाद पांचवा, ये असल में शकल शाखा है, यहाँ शाकाल लिखा हुआ है तो ये मोगैम्बो और शाकाल याद आ जाएंगे। <laughs> ये शकल शाखा है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पांचवा, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रसिद्ध कन्नौज स्थित था, मतलब कन्नौज स्थित कहाँ पर था ये आपको बताना है, और कौन सा राज्य अकेला ऐसा महाजनपद था जो कि विंध्य पर्वत श्रेणी के दक्षिण में और दक्षिणापथ में स्थित था, ये आपको देखना है। तो गांधार और अवंती, इसके अलावा पांचाल और अवंती का नाम इसमें आता है। इसके अलावा आप देख रहे हैं कि पांचाल और यहाँ पांचाल और अश्मक का नाम आता है और गांधार और अश्मक का नाम आता है। चार विकल्प आप देख रहे हैं तो आप जानते हैं कि दक्षिण भारत में स्थित एकमात्र महाजनपद अश्मक था, तो अवंती का होने का सवाल ही नहीं उठता, तो ये दोनों गलत हो जाते हैं। बचता है सी, डी और ई, इसमें से बताइए कौन सा होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पांचवें वाले का डी वाला, पांचाल और अश्मक, ये वाला जो इसका विकल्प है ये सही है।
इसके बाद देखिए छठवें नंबर के प्रश्न को, यहाँ कहा गया है कि पहली बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में किया गया था, दूसरी बौद्ध संगीति कश्मीर में हुई थी, तीसरी वाली जो थी राजगृह में हुई थी और चौथी वाली वैशाली में हुई थी। इसमें से आपको सही की तलाश करनी है। तो कौन सा सही है? सब सही नहीं है, एक से ज़्यादा भी सही हो सकता है, देख लीजिए। तो इसका हो जाएगा ई वाला, यानी एक से ज़्यादा। पहली जो बौद्ध संगीति थी वो राजगृह में होती है। इसी प्रकार से अगर आप देखिए तो दूसरी जो बौद्ध संगीति है वो वैशाली में होती है, तीसरी वाली जो है वो पाटलिपुत्र में होती है और चौथी वाली जो है वो कश्मीर में होती है। तो उस हिसाब से आप देखें तो एक से ज़्यादा इसमें सही होता है, इसलिए ई को चुनते हैं। इसके बाद सातवें को देखिए, किसने महायान बौद्ध धर्म के माध्यमिक या माध्यमिक जो संप्रदाय होता है उसकी संस्थापक की भूमिका निभाई थी, उसकी नींव रखी थी, और बौद्ध तर्कशास्त्र के संस्थापक का नाम आपको बताना है। दो अलग अलग व्यक्ति हैं, तो नागार्जुन और दिनंगा का नाम आता है, इसके अलावा बुद्ध घोष और दिनंगा का नाम आता है। नागार्जुन और धर्माकृति है या बुद्ध घोष और धर्माकृति है, या इसमें से कोई नहीं है, एक से ज़्यादा है, देख लीजिए। तो सातवां जो है इसका ये वाला ही सही है, नागार्जुन और दिनंगा, ये वाला जो नाम है ये आपका सही है। इन्हें दिग्नाग भी कहा जाता था। इसके बाद देख लीजिए यहाँ आठवें नंबर के प्रश्न को, यहाँ कहा गया है कि सही विकल्प का चयन कीजिए। हेमचंद्र परिशिष्ट पर्वन, विशाखा दत्त कादम्बरी, यहाँ लेखक और उनकी रचनाएं दी हुई हैं। दंडिन और दंडिन की रचना मुद्रा राक्षस और बाणभट्ट की रचना दशकुमार चरित्र, इस प्रकार से दिया है। यहाँ आपको बताना यह है कि सही कौन सा है, एक से ज़्यादा भी सही हो सकता है या कोई भी सही नहीं हो सकता है। तो इसका हो जाएगा, यहाँ अगर आप ध्यान से देखें आठवें को तो ए वाला सही है, हेमचंद्र का परिशिष्ट पर्वन वही एकमात्र सही है भी, और बाकी जितने हैं वो सब उल्टे पुल्टे दिए हुए हैं। अगर आप देखिए इसमें तो विशाखा दत्त का मुद्रा राक्षस है, दंडिन का दशकुमार चरित है, इसके अलावा बाणभट्ट की कादम्बरी है, ये आप जानते हैं। तो यहाँ एक दूसरे से मैच नहीं करता है, ए वाला सही है। नौवें को देखिए, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से अभिलेख खरोष्ठी लिपि में लिखे गए हैं और अवंती रथ की राजधानी क्या थी, ये भी आपको बताना है। तो यहाँ शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा का अभिलेख और साथ में राजधानी का नाम तोसली दिया है, तो तोसली कलिंग की राजधानी थी, आप जानते हैं। इसके बाद कंधार और कलिंग के अभिलेख और स्वर्णगिरी, शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा के अभिलेख और उज्जैन, कंधार और कलिंग के अभिलेख और तक्षशिला, या इसमें से कोई नहीं है, एक से ज्यादा। तो नौवां आप देख लीजिए, नौवें का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, यानी शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा के अभिलेख और उज्जैन, इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से ये वाला हो जाएगा, यानी सी वाला। इसके बाद चलते हैं आगे दसवें प्रश्न को देखिए। दसवें प्रश्न में ये कहा गया है कि शुंग डायनेस्टी के अंतिम शासक का नाम बताइए जिसने कि देवभूति के नाम से भी अपनी ख्याति अर्जित की थी, और कौन सा शासक परम शिव या भगवान शिव का परम भक्त था, उसने अपने सिक्कों पर स्वयं को महेश्वरा या माहेश्वरा घोषित किया था। तो ये दो अलग अलग प्रश्न हैं, यहाँ विकल्प आप देख रहे हैं, देवभूति और कनिष्क का दिया है, पुष्यमित्र शुंग और कनिष्क का दिया है, देवभूति और विम कडफिशस का नाम दिया है, या इसके अलावा पुष्यमित्र शुंग और विम कडफिशस का नाम दिया है, या इसमें से कोई नहीं है, एक से ज़्यादा। तो एक से ज़्यादा हो नहीं सकता, इसमें से कोई नहीं वाला विकल्प हो सकता है। तो देख लीजिए कौन सा होगा। तो दसवें का हो जाएगा सी, ये देवभूति और विम कडफिशस का नाम आता है। यहाँ पे जो देवभूति और विम कडफिशस है वो पेयर सही है। ये विम कडफिशस जो था ये स्वयं को महेश्वरा के तौर पे घोषित किया हुआ था। इसके बाद ग्यारहवें प्रश्न को आप देखिए, किस किस शासक ने महाराजा धीराज की पदवी को धारण किया था और ऐतिहासिक नगर कन्नौज की राजधानी, मतलब कन्नौज को यहाँ पे राजधानी के तौर पे डिक्लेयर किया था, इसने अपने साम्राज्य की सीमा का विस्तार भी किया, और किस शासक ने दक्षिणा पथेश्वर की पदवी को धारण किया। मतलब यहाँ दो अलग अलग राजाओं के नाम आपको बताने हैं। तो ईशान वर्मन और पुलकेशिन द्वितीय, इसके बाद अवंती वर्मन और पुलकेशिन द्वितीय, ईशान वर्मन और कीर्तिवर्मन प्रथम, अवंती वर्मन और कीर्तिवर्मन प्रथम। तो आप जानते हैं कि जो कन्नौज का क्षेत्र था वहाँ पे इस पूरी डायनेस्टी का वास्तविक संस्थापक ईशान वर्मन को कहा जाता है। तो इसमें से विकल्प चुनने में आपको आसानी होगी। ग्यारहवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा अवंती वर्मन और पुलकेशिन द्वितीय। यहाँ थोड़ा सा परिवर्तन है, यहाँ ऐतिहासिक नगर कन्नौज की राजधानी के तौर पे पूछा जा रहा है, तो ये अवंती वर्मन और पुलकेशिन द्वितीय का नाम आता है।
इसके बाद चलते हैं आगे। यहाँ पर कहा गया है नौ सौ बहत्तर शक के दो ताम्रपत्र शिलालेख में किस शासक को महामंडलेश्वर की उपाधि से नवाजा गया है और किसने मत विलास प्रहसन को लिखा है, उसके लेखक का नाम आपको बताना है। तो वत्स राजा और राज सिंह का नाम आता है, त्रिलोचन पाल और राज सिंह का नाम आता है, वत्स राजा और महेंद्र वर्मन का नाम आता है, मतलब महेंद्र वर्मन प्रथम और त्रिलोचन पाल या त्रिलोचन पाल और महेंद्र वर्मन प्रथम का नाम आता है। ई वाला विकल्प पहले की तरह है, तो देखकर बताइए बारहवीं का हो जाएगा डी। डी का मतलब यह है कि त्रिलोचन पाल और महेंद्र वर्मन प्रथम, ये इसका विकल्प जो है वो सही है। त्रिलोचन पाल से संबंधित जो नौ सौ बहत्तर शक वाला समय है यानी एक हज़ार पचास ईस्वी, ये एकलहारा और एक हज़ार इक्यावन का जो सूरत वाला क्षेत्र है वहां से दो ताम्रपत्र शिलालेख प्राप्त हुए हैं और त्रिलोचन पाल को महामंडलेश्वर की उपाधि दी गई है। इस प्रकार से आप देखिए महेंद्र वर्मन प्रथम ने मत्त विलास प्रहसन को लिखा है और महाबलीपुरम का जो प्रसिद्ध गुफा मंदिर है उसके निर्माण को शुरू कराने का भी श्रेय उसको दिया जाता है। इस प्रकार से आप देखिए। इसके बाद तेरहवें को देखिए, कौन सा शासक भगवान विष्णु का उपासक था और उसे आदिवाराह की उपाधि प्राप्त थी। किस शासक ने सोमपुरी मठ को स्थापित किया था और नालंदा विश्वविद्यालय को दो सौ गांवों को डोनेट किया था यानी अनुदान दिया था। तो यहाँ मिहिर भोज और धर्मपाल का नाम आता है, यशपाल और धर्मपाल है, मिहिर भोज और महिपाल प्रथम है, या यशपाल और महिपाल प्रथम है, या इसमें से कोई नहीं। तो तेरहवें का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, यानी मिहिर भोज और धर्मपाल वाला जो विकल्प है वो सही है। इसके बाद चौदहवें प्रश्न को देखिए, इसमें कहा गया है कि किस शासक को कांची और तंजाई के योद्धा की उपाधि दी गई है और किस शासक को गंगाई, गंगाई कोंड चोल इसकी उपाधि से नवाजा गया है। यहाँ पे गंगे कोंड चोलम के तौर पे इन्हें कहा जाता था। तो ये कौन सा शासक है? यहाँ पे अरुमोली वर्मन का नाम और राजेंद्र प्रथम का नाम दिया है। इसके अलावा कृष्ण तृतीय और राजेंद्र प्रथम, अरुमोली वर्मन और राजाधिराज, कृष्ण तृतीय और राजाधिराज, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा। तो बताइए इसमें से कौन सा होगा? देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो बी वाला हो जाएगा। ये कृष्ण थर्ड और राजेंद्र प्रथम था। यहाँ जो इसका बी वाला ऑप्शन है वो सही है। गंगा कोंड चोलम, ये गंगा को जीतने वाला चोल इसका अर्थ होता है, तो ये कृष्ण तृतीय की धारण की हुई उपाधि थी। इसके बाद पंद्रहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि किस शासक ने खजुराहो में विश्वनाथ मंदिर की स्थापना करवाई थी और राजकवि पद्मगुप्त ने नौ साहसांक चरित को लिखा है, यह किसकी आत्मकथा है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आत्मकथा क्या लिखी जाएगी, ये जीवनी है असल में। तो यहाँ देख लीजिए धंगदेव और भोज, इसके अलावा नन्नुक और भोज, धंगदेव और सिंधु राजा, नन्नुक और सिंधु राजा, या इसमें से कोई नहीं। ये पेयर आप देख लीजिए, सी वाला सही होगा, धंगदेव और सिंधु राजा, इसका जो विकल्प है सी वाला सही है, धंगदेव और सिंधु राजा। इसके बाद सोलहवें को देखिए, किस शासक की पत्नी उदयमती ने उसकी स्मृति में रानी का बाप बनवाया था, और यहाँ पे अगर आप देखिए तो अपनी रानी की स्मृति में ये बनवाते हैं। और किस शासक ने ऐबक को पराजित करने के बाद खुद को अभिनव सिद्धराज के रूप में महिमामंडित किया। यहाँ पे दो अलग अलग प्रश्न हैं। तो कुमारपाल और चंद्रदेव का नाम आता है, भीम प्रथम और चंद्रदेव का नाम आता है, कुमारपाल और भीम द्वितीय का नाम आता है, और भीम प्रथम और भीम द्वितीय का नाम आता है। इसमें से कौन सा होगा? तो देखिए यहाँ जो विकल्प है उसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा भीम प्रथम और भीम द्वितीय। ये फर्स्ट और सेकंड दोनों थे, यहाँ पर जो डी वाला विकल्प है वो सही, इसे हमने देखा। तो आपके लिए प्रश्न ये है कि बताइए कि कौन से आ, मतलब कितने मूल्य का नोट होता है जिसके पीछे रानी की बाब छपी हुई होती है। ये रानी की बावड़ी या रानी की बाब कही जाती है, ये किसी नोट के पीछे छपा हुआ होता है, वो कौन सा नोट है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ सत्रहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से किस शासक को राजतरंगिणी में ललिया शाही के रूप में वर्गीकृत किया गया है और निम्नलिखित में से किस शासक को पंजाबी लोक साहित्य में पंजाब के अंतिम पंजाबी शासक के तौर पर जाना जाता है। तो यहाँ नाम दिया है कल्लर और भीमपाल का, जयपाल और भीमपाल का, कल्लर और त्रिलोचनपाल का, जयपाल और त्रिलोचनपाल का। इसमें से कौन सा होगा? तो सत्रहवें को आप देख रहे हैं, इसका सी हो जाएगा कल्लर और त्रिलोचनपाल।
ये वाला जो इसका ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद अठारहवें को देखिए, किस मुस्लिम शासक ने वाई हिंद की लड़ाई में हिंदू शाही शासक जयपाल को हराया था और किस मुस्लिम शासक ने शासनकाल के दौरान खोखरों के विद्रोह को मतलब झेला था, उसका सामना किया था। तो यहाँ महमूद गजनवी और मोहम्मद गोरी का नाम आता है, मोहम्मद बिन कासिम और मोहम्मद गोरी, या गजनी और आराम शाह, या मोहम्मद बिन कासिम और आराम शाह, इसमें से कौन सा होगा? तो अठारहवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ अगर आप ध्यान से देखें तो इसका हो जाएगा महमूद गजनवी और मोहम्मद गोरी, इसका जो ए वाला ऑप्शन है वही सही है। इसके बाद उन्नीसवें को देखते हैं। देखिए महमूद गजनवी ने एक हज़ार ईस्वी में वाई हिंद की लड़ाई में हिंदू शाही शासक जयपाल को हराया था और मोहम्मद गोरी जो है ये खोखरों के विद्रोह का सामना करता है बारह सौ पाँच में। ये कुछ चीज़ें हमने देखी। इसके बाद उन्नीसवें प्रश्न को देखिए, कुतुबुद्दीन ऐबक की चौगान खेलते समय, यानी जो पोलो होता है उस टाइप का ये खेल है, इसको खेलते समय कब मृत्यु हो गई थी और किस शासक ने सुल्तान बनने के बाद अपनी राजधानी को लाहौर से दिल्ली शिफ्ट किया, ये दो चीज़ें पूछी गई हैं। तो बारह सौ एक और नसीरुद्दीन महमूद का नाम दिया है, या बारह सौ दस और नसीरुद्दीन महमूद है, बारह सौ एक और इल्तुतमिश है, या बारह सौ दस और इल्तुतमिश है, इसमें से कौन सा होगा? तो अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर जो इसका उत्तर होगा वो डी वाला होगा, यानी बारह सौ दस और इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के द्वारा लाहौर से दिल्ली राजधानी को शिफ्ट किया जाता है और वो तारीख थी बारह सौ दस, मतलब यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ की तारीख। इसके बाद आगे देखिए, यहाँ पर अगर बीसवें प्रश्न पर नजर डालें तो यहाँ कहा गया कि निम्नलिखित में से किस मुस्लिम शासक ने स्वयं को खलीफा घोषित किया था और अल वासिक बिल्लाह की पदवी को धारण किया था। ये कौन सा रूलर था? जलालुद्दीन खिलजी था, अलाउद्दीन खिलजी था, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह था, नासिरुद्दीन खुसरो शाह था, या इसमें से कोई नहीं था? बीसवें प्रश्न को आपने देखा, इसका सी वाला होगा, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह, ये जो शासक था इसने इस प्रकार की पदवी को धारण किया था। इक्कीसवें प्रश्न में आप देख रहे हैं कि पुर्तगालियों ने कहाँ पर अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित नहीं किया था और वास्को डी गामा ने भारत की दूसरी यात्रा कब की थी, वो तारीख आपको बतानी है। तो नीचे कालीकट और पंद्रह सौ दो दिया है, कराईकल और पंद्रह सौ दो दिया है, कन्नौर और इसके अलावा यहाँ पंद्रह सौ एक की तारीख है, कोचीन और पंद्रह सौ एक है, ई वाला विकल्प पहले जैसा है, तो देखकर बताइए इसमें से कौन सा होगा। देखिए कराईकल और पंद्रह सौ दो होगा, इसमें जो इसमें बी वाला विकल्प है वो सही होगा, कराईकल और पंद्रह सौ दो। इसके बाद बाईसवें प्रश्न को देखते हैं। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस संगठन को विश्व का प्रथम बहुराष्ट्रीय संगठन माना जाता है और डच लोगों ने सोलह सौ पाँच में कहाँ पर अपने पहले कारखाने की स्थापना की थी, वो स्थान भी आपको बताना है। तो डच ईस्ट इंडिया कंपनी और सूरत ये दिया हुआ है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी और सूरत ये दिया है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी और मसूलीपत्तनम ये दिया है और फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी और मसूलीपत्तनम ऐसे दिया हुआ है, आपको बताना है इसमें से। तो इसका हो जाएगा सी वाला, यानी डच ईस्ट इंडिया कंपनी और मसूलीपत्तनम जो है इसका सही होगा, ये वाला। इसके बाद तेईसवें प्रश्न को देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि डेनो ने 1620 में और 1676 में अपनी बस्तियाँ कहाँ कहाँ पर स्थापित की थी। तो ट्रैंकोबार और बालासोर, सेरामपुर और बालासोर, ट्रैंकोबार और पांडिचेरी, सेरामपुर और पांडिचेरी, इसमें से कौन सा होगा? तो तेईसवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज़्यादा। तो यहाँ पर एक से ज़्यादा हो नहीं सकता, उपरोक्त में से कोई नहीं वाला विकल्प सही है। देखिए यहाँ अगर ध्यान से देखिए तो डेनो ने सोलह सौ बीस में, सोलह सौ बीस की जो तारीख है वहाँ पे ट्रैंकोबार यानी तमिलनाडु में अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी और सेरामपुर बंगाल का जो है वहाँ पे सोलह सौ छिहत्तर में अपनी फैक्ट्री स्थापित करते हैं। तो यहाँ कोई भी पेयर जो है वो करेक्टली मैच नहीं हो रहा है इस प्रकार से। इसके बाद चौबीसवें प्रश्न को देखिए, यहाँ पर लाल सिंह और यह नाम दिया हुआ है सर ह्यू गॉग, इनके बीच में अठारह सौ पैंतालीस में कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी? ये दो अलग अलग योद्धा हैं। और रणजीत सिंह की जो यहाँ पे हैमी स्मिथ या हैरी स्मिथ इनका नाम है, इनके बीच में कब लड़ाई लड़ी गई थी? तो तारीख यहाँ दी हुई है, प्रश्न को फिर से देख लीजिए। लाल सिंह और सर ह्यू गॉग जो है इनके बीच में 1845 में कौन सा वार हुआ था ये आपको बताना है, ये प्रश्न का पहला हिस्सा है। दूसरे में कहा गया है कि रणजीत सिंह और यहाँ पे हैरी स्मिथ का नाम आता है अंग्रेजों की ओर से, इनके बीच में 1846 में कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी ये आपको बताना है। तो यहाँ दिया हुआ है फिरोज फिरोजपुर की लड़ाई और सेबरॉन की लड़ाई, इसके अलावा मुदकों की लड़ाई और सेबरॉन की लड़ाई, इसी प्रकार से फिरोजपुर की लड़ाई और बुद्धेवाल है, मुदकों की लड़ाई और बुद्धेवाल है, इसमें से कौन सा होगा? तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुदकों की लड़ाई और बुद्धेवाल की लड़ाई, तो इसका जो डी वाला विकल्प है वो सही होगा। देखिए मुदकों की लड़ाई जो है वो 1845 में लाल सिंह जो कि सिखों का प्रधानमंत्री था और सर ह्यू गॉग इसके बीच में लड़ी गई थी, जिसमें कि सिख सेना पराजित होती है। और बुद्धेवाल की जो लड़ाई है ये अठारह में रणजीत सिंह मेहथिया और हैरी स्मिथ के बीच में लड़ी गई थी। यहाँ पे दोनों के बीच में होता है, जिसमें कि रणजीत सिंह जो है ये पराजित होते हैं। इसके बाद अब यहाँ पे पच्चीसवें प्रश्न की ओर चलते हैं। इसका जो आ, सही था वो डी वाला था। यहाँ पे पच्चीसवें को आप देखिए तो कहा गया है कि प्रथम मैसूर युद्ध के दौरान जो संधियां थी उनमें से कौन सा सही विकल्प सही नहीं है। यहाँ पर कहा गया है कि प्रथम मैसूर युद्ध के दौरान संधियों से संबंधित कौन सा विकल्प सही नहीं है, ये आपको तलाशना है। तो मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर यहाँ ऐसा दिया हुआ है, सूरत की संधि सत्रह सौ पचहत्तर, पुरंदर की संधि सत्रह सौ अठहत्तर और सालबाई की संधि सत्रह सौ बयासी ऐसे दिया है। और ई वाला विकल्प पहले की तरह है, तो इसमें से बताइए कौन सा होगा। देखिए ये पुरंदर की संधि और सत्रह सौ अठहत्तर वाला जो है ये ठीक नहीं है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखिए तो पुरंदर की संधि और सत्रह सौ अठहत्तर वाला जो विकल्प है ये सही नहीं है। यहाँ पे मद्रास की संधि की जो तारीख है वो सत्रह सौ उनहत्तर है, यहाँ अगर आप ध्यान से देखें। उसी प्रकार से सूरत की संधि की जो तारीख है वो सत्रह सौ पचहत्तर है, पुरंदर की संधि की तारीख सत्रह सौ छिहत्तर है और सालबाई की संधि की जो तारीख है वो सत्रह सौ बयासी है। इस प्रकार से इसे देखा जाएगा। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ पर छब्बीसवें प्रश्न को देखिए, India from Curzon to Nehru and after, यह जो है और इसके अलावा सॉन्ग्स ऑफ इंडिया, ये दो पुस्तकें हैं, इनसे संबंधित सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो दुर्गादास और विजयलक्ष्मी पंडित, कैथरीन मेयो और विजयलक्ष्मी पंडित, दुर्गादास और सरोजनी नायडू, कैथरीन मेयो और सरोजनी नायडू, इसमें विकल्प दिए हैं, आप बताइए इसमें से कौन सा होगा। तो 26 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दुर्गादास और सरोजनी नायडू, यानी इसका जो सी वाला है वो सही है। इसके बाद सत्ताईसवें को देखिए, संध्या समाचार पत्र और ट्रिब्यून समाचार पत्र, इसके संस्थापकों या जो संपादक हैं उनके नाम आपको बताने हैं। तो बारिंद्र कुमार घोष और दयाल सिंह मंजीठिया का नाम आता है, ब्रह्म बांधव उपाध्याय और दयाल सिंह मंजीठिया हैं, बारिंद्र कुमार घोष और शिशिर कुमार घोष हैं। इसके बाद ब्रह्म बांधव उपाध्याय और शिशिर कुमार घोष हैं, इसमें से किसका नाम होगा? तो सत्ताईसवां जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रह्म बांधव उपाध्याय और दयाल सिंह मंजीठिया, यानी इसका जो बी वाला है वो सही है। इसके बाद ट्वेंटी की ओर चलते हैं। यहाँ पर इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है, और स्वदेश बांधव समिति की स्थापना किसने की थी ये भी आपको बताना है। नीचे विकल्प दिया है तो अट्ठाईसवें का जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला होगा, यानी रास बिहारी बोस और अश्विनी कुमार दत्त, ये दो जने थे। उनतीसवें को देखिए, रामोसी विद्रोह के मुख्य नेतृत्वकर्ता का नाम आपको बताना है और रामोसी विद्रोह की शुरुआत कहाँ पर हुई थी ये भी आपको बताना है। तो वासुदेव बलवंत फड़के और मद्रास, केशव चंद्र सेन और मद्रास, इसी प्रकार से दो विकल्प और हैं, महाराष्ट्र वाले हैं। तो इसमें से कौन सा होगा? उनतीसवें का हो जाएगा सी वाला, वासुदेव बलवंत फड़के और महाराष्ट्र। और रामोसी विद्रोह की जो यहाँ पे सी वाला इसका सही है, यहाँ रामोसी विद्रोह की जो डेट है उसको अगर आप देखिए तो अठारह सौ सतहत्तर से लेकर अठारह सौ सत्तासी, दस साल। इसके बाद तीसवें प्रश्न पे चलते हैं, पाबना कृषक विद्रोह, इसकी शुरुआत कब हुई थी और टीटू मीर का आंदोलन ये कहाँ शुरू हुआ था ये आपको बताना है। तो कब और कहाँ ये पूछा है, पहले वाले में डेट और दूसरे वाले में स्थान। यहाँ 1876 और मालाबार दिया है, 1876 और पश्चिम बंगाल दिया है, 1873 और मालाबार, उसके बाद 1873 और पश्चिम बंगाल, इसमें से कौन सा होगा?
तो तीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, यानी 1873 और पश्चिम बंगाल, ये इसका करेक्ट आंसर होगा डी वाला। इसके बाद इकतीसवें को देखिए, यहाँ पर कहा गया है अरब्बीपुरम आंदोलन के प्रमुख नेतृत्वकर्ता का नाम बताइए और नायर आंदोलन कब और कहाँ शुरू किया गया था वो आपको बताना है, डेट और स्थान दोनों बताना है। नीचे दिया हुआ है, इसमें से देख लीजिए। तो इकतीसवां जो है उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए वाला होगा श्री नारायण गुरु अठारह सौ इक्यानवे और केरल, ये वाला जो विकल्प है ये परफेक्ट है। इसके बाद बत्तीसवें को देखिए, यहाँ पर कहा गया द इंडियन वुमेन्स एसोसिएशन की स्थापना एनी बेसेंट के द्वारा कब और कहाँ की गई थी ये आपको बताना है, और सेवा समिति की स्थापना किसने की थी ये भी आपको बताना है। नीचे विकल्प दिए हुए हैं, इसे देख लीजिए। तो बत्तीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, यानी 1917 और मद्रास तथा हृदय नारायण कुंजरू, इसका जो बी वाला विकल्प है, माफ कीजिएगा जो सी वाला विकल्प है वो सही है, इसका जो सी वाला ऑप्शन है वो सही होगा। 1917 डेट है, मद्रास स्थान का नाम है और व्यक्ति का नाम है हृदयनाथ कुंजरू। इसके बाद तैंतीसवें को देखिए, the servant of India society, इसको कब और किसके द्वारा स्थापित किया गया था वो आपको बताना है, डेट और व्यक्ति का नाम। तो 1904 गोपाल कृष्ण गोखले, 1905 गोपाल कृष्ण गोखले, 1904 मदन मोहन मालवीय और 1905 मदन मोहन मालवीय, इस प्रकार से दिया हुआ है। और ई वाले में आप जानते हैं क्या होता है, तो इसमें से बताइए कौन सा होगा। तैंतीसवां इसका बी हो जाएगा 1905 और गोपाल कृष्ण गोखले, ये वाला जो विकल्प है ये सही है। इसके बाद चौंतीसवें को देखिए, भारत धर्म महामंडल, भारत धर्म महामंडल, इसकी स्थापना कहाँ पर की गई थी और पूना सेवा सदन ये कब किया गया था, मतलब इसकी स्थापना कब होती है ये आपको बताना है। तो पहले वाले में कहाँ और दूसरे वाले में कब, ये बताना है। वाराणसी और 1902, इलाहाबाद और 1902, वाराणसी और 1909, इलाहाबाद और 1909, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो चौंतीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाराणसी और 1909, यानी इसका जो पेयर है वो सी वाला सही। इसके बाद पैंतीसवें को देखिए, यहाँ पर करेक्ट जो ऑप्शन है उसकी तलाश आपको करनी है। बंगाल का स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे, वेल्लोर का सिपाही विद्रोह 1806, ठगी प्रथा का अंत अठारह सौ उनतीस और यूरोपीय सेना द्वारा श्वेत विद्रोह अठारह सौ उनसठ, इसमें से कौन सा आपका सही है ये आपको बताना है। तो पैंतीसवें का हो जाएगा ई वाला। ई को हम तब चुनते हैं या तो कोई सही ना हो या एक से ज़्यादा सही हो, ये दोनों ही परिस्थितियों में चुना जाता है और इसलिए यहाँ पर हमने ई को चुना है। देखिए बंगाल का जो स्थायी बंदोबस्त है उसकी डेट सत्रह सौ तिरानवे, ये ठीक ठाक है। इसके बाद अगर आप देखिए तो यहाँ वेल्लोर का जो सिपाही विद्रोह है वो 1806 की डेट, ये भी ठीक है, यानी एक से ज़्यादा सही है। ठगी प्रथा का जो अंत होता है वो अठारह सौ उनतीस में नहीं बल्कि 1830 में होता है और श्वेत विद्रोह जो है उसकी डेट यहाँ सही है अठारह सौ उनसठ, तो यहाँ तीन सही है एक गलत है ठगी प्रथा वाला, तो इसलिए हमने ई को चुना है। इसके बाद थर्टी सिक्स को देखिए, यहाँ पर सही विकल्प का आपको चयन करना है, तो यहाँ भी ई वाला विकल्प है उसको ध्यान से देखिएगा। फतेह सागर झील, ये जो फतेह सागर झील है ये उत्तराखंड में है, राकसताल जो है ये असम में है, लोनार महाराष्ट्र में है और चंदूबी जो है ये राजस्थान में है और ई वाला आप देख रहे हैं। तो 36 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, लोनार झील महाराष्ट्र, यही एकमात्र सही है और बाकी सब जो है वो गलत है। कैसे गलत है? तो फतेह सागर जो है ये राजस्थान में है, राकसताल ये उत्तराखंड में है और उसके बाद अगर आप देखिए तो यहाँ लोनार झील जो है ये महाराष्ट्र में है और चंदूबी झील जो है ये असम में है। जो तिब्बत का उधर पठारी क्षेत्र है, बर्फीला इलाका है, उधर राकसताल है, ये आपने देखा। इसके बाद अगर आप देखिए थर्टी सेवन, तो थर्टी सेवन में यहाँ कहा गया है कि कौन सा विकल्प सही नहीं है, इसकी तलाश आपको करनी है। हैदराबाद कावेरी, नासिक गोदावरी, गाजियाबाद हिंडन और गोरखपुर राप्ती। इसके बाद ई वाला विकल्प पहले के जैसा है, इसमें से कौन सा होगा? तो थर्टी सेवन को अगर आप देखें तो इसमें हैदराबाद का कावेरी होता है। यहाँ दिया हुआ है ऐसा कि हैदराबाद जो है ये कावेरी से संबंधित है, लेकिन हैदराबाद का संबंध किससे है आप जानते हैं, मूसी से है। तो यहाँ यही वाला जो विकल्प है ये गलत है, जो सही ना हो उसी की तलाश करनी थी, तो ए वाला इसमें गलत है, बाकी सब सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ 38 को देखिए, नदी का नाम और उसकी सहायिका का नाम दिया है, तो सही विकल्प का आपको चयन करना है। सतलज की जो सहायिका है वो तीस्ता है, रावी की सहायिका चनाब है, चंबल की सहायिका महानदी है और सोन की सहायिका ब्यास नदी है, ऐसा दिया हुआ है। बताइए इसमें से सही कौन सा है? तो थर्टी एट जो है इसका बी वाला हो जाएगा, रावी का चनाब यही वाला सही है और बाकी सब जो है ये गलत है। इसके बाद अगर आप आगे चलिए, देखिए सतलज का ब्यास हो जाएगा, रावी का चनाब हो जाएगा, चंबल का तीस्ता हो जाएगा और सोन का महानदी हो जाएगा। इस प्रकार से इसको मैच करेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, थर्टी नाइन को देखते हैं। यहाँ पर जलप्रपात के नाम दिए हुए हैं, सूंचीपारा जलप्रपात यानी फाल दिया है। इसके आगे लिखा है, इसके आगे लिखा हुआ है केरल। यहाँ जो सही ना हो उसकी तलाश आपको करनी है। डुमडुमा जलप्रपात के आगे लिखा है उड़ीसा, हुंडरू के आगे लिखा है कर्नाटक और कपिल धारा के आगे लिखा हुआ है मध्य प्रदेश। और ई वाला पहले के जैसा है, तो इसमें से जो गलत है उसकी तलाश आपको करनी है। थर्टी नाइन को देखिए, थर्टी नाइन का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। हुंडरू जलप्रपात ये कर्नाटक में है, ये वाला जो है ये सही है। और यहाँ पर जो प्रश्न आपका लिखा हुआ है इसमें कहा है कि कौन सा विकल्प सही नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? हुंडरू जलप्रपात ये कर्नाटक में दिया हुआ है, जबकि हुंडरू जलप्रपात कहाँ पर है आप जानते हैं झारखंड में। यहाँ जो इसका स्थान है वो कर्नाटक नहीं होगा बल्कि झारखंड होगा, बाकी सब सही है। इसके बाद चालीसवें नंबर के प्रश्न को देखिए, यहाँ पर काकरापार बांध और नागार्जुन सागर बांध ये किन नदियों पर बनाए गए हैं? नर्मदा और कृष्णा, ताप्ती और कृष्णा, नर्मदा और पेन्नार, ताप्ती और पेन्नार। इसमें से कौन सा विकल्प सही होगा? तो चालीसवें को आप देख लीजिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी होगा, ताप्ती और कृष्णा। इसका जो आंसर है वो ताप्ती और कृष्णा हो जाएगा। इसके बाद इकतालीसवें प्रश्न को देख लीजिए, राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान और गंगा बाढ़ नियंत्रण आयोग की स्थापना कब की गई थी, ये आपको डेट बतानी है, डेट नीचे दी हुई है। तो इकतालीसवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए वाला, यानी 1978 और 1972, ये इसका परफेक्ट आंसर है। इसके बाद 42 को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ की फसल नहीं है और कौन सी फसल रबी की फसल नहीं है, ये दो चीजें आपको बतानी है। तो चावल और गेहूं, मटर और कपास, मक्का और आलू, बाजरा और चना, उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा। तो बयालीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, यानी मटर और कपास। देखिए कपास जो है वो खरीफ की फसल है और मटर जो है वो रबी की फसल है, यहाँ इस प्रकार से होगा। तो इसका मटर और कपास यानी बी वाला जो ऑप्शन है वो सही होगा। इसके बाद 43 को देखिए, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है उसको आपको बताना है। तो भारतीय अंगूर प्रसंस्करण बोर्ड ये जो है ये पुणे में है, मसाला बोर्ड कोच्चि में है, काफी बोर्ड बंगलुरु में है और राष्ट्रीय मांस और पोल्ट्री प्रसंस्करण उद्योग मतलब प्रोसेसिंग जो बोर्ड है ये हैदराबाद में है, ऐसे दिया हुआ है। और ई वाले में दिया है कि एक से ज़्यादा हो सकता है या कोई नहीं हो सकता है। तो बताइए इसमें से गलत कौन सा है, जो सही ना हो उसकी तलाश आपको करनी है। देखिए 43 का डी हो जाएगा, राष्ट्रीय मांस और पोल्ट्री जो बोर्ड है ये हैदराबाद दिया है, जबकि इसका जो एग्जैक्ट लोकेशन होगा वो नई दिल्ली होगा। तो इसका जो डी वाला ऑप्शन है वही सही नहीं। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ 44 को देखिए, ताप विद्युत केंद्र और राज्य का नाम दिया है, साथ ही साथ उसकी जो स्थापित क्षमता है यानी इंस्टॉल कैपेसिटी है वो भी दी हुई है। तो यहाँ देख लीजिए थर्मल पावर स्टेशन स्टेट और इंस्टॉल कैपेसिटी, फरक्का के आगे लिखा है पश्चिम बंगाल 1600 मेगावाट, कहलगांव के आगे लिखा है झारखंड 840 मेगावाट, तलचर जो है ये छत्तीसगढ़ में ऐसा दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ में है 720 मेगावाट और सिंगरौली जो है ये मध्य प्रदेश में है 2000 मेगावाट। देखकर बताइए कि इसमें से कौन सा आपका सही है। चौवालीसवां, तो चौवालीसवें का जो करेक्ट आंसर है इसे आप ध्यान से देखिए तो ई वाला होगा, यानी एक से ज़्यादा इसमें सही हो सकता है या कोई भी सही नहीं हो सकता है। तो फरक्का जो है ये पश्चिम बंगाल में है, इसमें कोई डाउट नहीं है, और इसकी जो स्थापित क्षमता है वो सोलह सौ मेगावाट है, यानी पहला वाला सही है। कहलगांव ये बिहार में है और इसकी जो स्थापित क्षमता है वो 840 मेगावाट है। तो यहाँ झारखंड देकर गलत कर दिया है, हालांकि झारखंड पहले बिहार का ही अंग था लेकिन अभी अलग हो गया है। इसके बाद तलचर जो है ये ओडिशा में है, यहाँ उसका जो स्थान दिया है वो भी गलत है। इसके बाद आप देखिए तो जो सिंगरौली वाला है वो सही है, यहाँ पर फरक्का वाला सही है और सिंगरौली सही है, यानी एक से ज़्यादा सही है तो हमने ई को चुना है, बाकी बी और सी यहाँ गलत है।
इसके बाद आगे चलते हैं, पैंतालीसवें को देखिए, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है और इसकी लंबाई कितनी है? तो नेशनल हाईवे नंबर सिक्स उन्नीस सौ पैंतालीस kilometre, national highway number five सोलह सौ दस किलोमीटर, इसके बाद नेशनल हाईवे नंबर एट सोलह सौ अट्ठाईस, माफ कीजिएगा चौदह सौ अट्ठाईस किलोमीटर और नेशनल हाईवे नंबर फिफ्टीन पंद्रह सौ छब्बीस किलोमीटर। और ई वाला विकल्प पूर्ववत है, तो इसमें से देखकर बताइए कौन सा होगा। पैंतालीसवें का हो जाएगा ई, यानी इसमें से कोई नहीं या एक से ज़्यादा वाला विकल्प सही है। देखिए एन एच फोर्टी फोर जो है श्रीनगर से कन्याकुमारी, इसकी लंबाई है तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस kilometre. N H forty four चौवालीसवें नंबर का लंबाई कितनी है? तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर। तो इसमें से कोई भी विकल्प जो है वो सही नहीं, इसका जो ई वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद 46 को देखिए, गढ़जात की पहाड़ियां ये किस राज्य में स्थित हैं और प्रसिद्ध हिल स्टेशन यारकाट ये किन पहाड़ियों में स्थित है ये आपको बताना है। तो झारखंड और शिवराय की पहाड़ियां हैं, ओडिशा और शिवराय है, झारखंड और महादेव है और ओडिशा और महादेव है, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। तो 46 को अगर आप देखें तो इसका करेक्ट आंसर ओडिशा और शिवराय हो जाएगा, यानी इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद 47 को देखिए, इसमें कौन सा सही नहीं है इसकी तलाश आपको करनी है। दर्रों का नाम दिया है और राज्य का नाम दिया है, तो रोहतांग दर्रा हिमाचल, दीफू दर्रा अरुणाचल, भोरघाट दर्रा केरल और लिपुलेख उत्तराखंड। ई वाले में कहा है कि सभी या कोई नहीं या एक से ज़्यादा, इसमें आप देख सकते हैं। तो कौन सा होगा? सैंतालीसवां इसका हो जाएगा सी वाला, जो सही नहीं है उसी की तलाश आपको करनी है, यहाँ जो सही है उसकी तलाश नहीं करनी है। भोरघाट दर्रा ये दिया हुआ है कि केरल में है, इसकी जो लोकेशन है वो गलत है। भोरघाट दर्रा कहाँ पे स्थित है? ये महाराष्ट्र में स्थित है, यहाँ जो इसका राज्य होगा वो महाराष्ट्र होगा, बाकी सब ठीक है। इसके बाद चलते हैं आगे, अड़तालीसवें को देखिए, भारत में सबसे अधिक आबादी वाले द्वीप का नाम बताइए और निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है ये आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि जो सालसेट द्वीप है ये सबसे घनी आबादी वाला क्षेत्र है और मुंबई जो है इसी पर बसा हुआ है। लेकिन इसके अलावा भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सा द्वीप स्थित है आपको पता होना चाहिए। तो रामेश्वरम होगा या पिराम होगा, कौन सा होगा? तो यहाँ पर रामेश्वरम होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो सालसेट और रामेश्वरम का जोड़ा कौन सा है? ये डी वाला है। इसके बाद उनचास को देखिए, यहाँ पर 2011 का जो सेंसस था उसके हिसाब से कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है। और उसके साथ ये भी कहा गया है कि अंडी और ओपोर तीपी नाम से प्रचलित जो विवाह है ये किस जनजाति में संबंधित है या किस जनजाति से जुड़ा हुआ है, ये भी आपको बताना है। तो देखकर बताइए इसमें से कौन सा पेयर सही होगा, दिल्ली और हो जनजाति, झारखंड और हो, ओडिशा और उरांव या मेघालय और उरांव, इसमें से कौन सा पेयर है? तो 49 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा दिल्ली और हो जनजाति, ये वाला जो इसका पेयर है वो सही है। इसके बाद पचासवें को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कोटोपैक्सी वॉल्केनो और माउंट एटना वॉल्केनो, इससे संबंधित विकल्प का चयन कीजिए। तो इक्वेडोर और इंडोनेशिया इनकी लोकेशन बताई गई है। इसके बाद मैक्सिको और इंडोनेशिया, इक्वेडोर और इटली, इसके बाद मैक्सिको और इटली, इसमें से कौन सा होगा? तो पचासवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इक्वेडोर और इटली, यानी जो इसका सी वाला विकल्प है वो सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, परमाधिकार और संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, इससे संबंधित सही विकल्प का आपको चयन करना है, मतलब ये प्रेरणा कहाँ से ली गई है आपको बताना है। तो ब्रिटेन के संविधान और आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, या कनाडा का कॉन्स्टिट्यूशन और आयरलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन है, या ब्रिटेन का है और ऑस्ट्रेलिया का है, कनाडा का है और ऑस्ट्रेलिया का है, इस प्रकार से दिया हुआ है। इसमें से कौन सा पेयर परफेक्ट होगा? तो इसका सी वाला हो जाएगा, ब्रिटेन का संविधान और ऑस्ट्रेलिया का संविधान। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52, संविधान के किस भाग में सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट आदि की भाषा से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं?
और संविधान के किस भाग में संघ राज्य क्षेत्र से संबंधित प्रावधान है ये भी आपको बताना है। तो यहाँ भागों की जो संख्या है वो दी हुई है, बारह और नौ, सत्रह और नौ, बारह और आठ और सत्रह और आठ, इसमें से कौन सा होगा? तो बावनवा जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला, यानी सत्रह भाग है और आठवां भाग है। जो भाग सत्रह है और भाग आठ है उसमें इसका प्रावधान किया गया है। इसके बाद तिरपनवें प्रश्न को देखिए, कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण के संबंध में जो राज्य जुड़े हुए हैं उनका नाम बताना है और इसकी स्टैब्लिशमेंट कब की गई थी ये भी आपको बताना है। तो यहाँ कर्नाटक, केरल और आंध्र तथा पुडुचेरी और उसके आगे लिखा है उन्नीस सौ छियासी। इसी प्रकार से अन्य राज्यों के भी नाम है और डेट लिखी हुई है। तो इसे आप देख रहे हैं फिफ्टी थ्री का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और पुडुचेरी और जो डेट है वो उन्नीस सौ नब्बे की है। इसके बाद आगे चलते हैं, चौवनवें नंबर के प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है। यहाँ आर्टिकल और उससे संबंधित जो प्रावधान है उसका दिया हुआ है। तो अनुच्छेद 155 राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है। एक जो है वो राज्य के महाधिवक्ता के बारे में बताता है। अनुच्छेद 216 उच्च न्यायालयों के गठन की बात करता है। दो जो अनुच्छेद है वो जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति की बात करता है और ई वाले में कहा गया है कि कुछ नहीं या फिर एक से ज़्यादा। तो इसमें कौन सा सही है और कौन सा सही नहीं है इसकी तलाश आपको करनी है, यहाँ गलत की तलाश करनी है। देख लीजिए, तो चौवनवे को देखिए, इसमें बी वाला जो है ये आपका गलत है। एक सौ चौंसठवां जो है ये महाधिवक्ता, राज्य के महाधिवक्ता से संबंधित है, ये वाला गलत है। देखिए एक सौ पैंसठवां अनुच्छेद जो है ये राज्य के महाधिवक्ता से संबंधित है। यहाँ पर अनुच्छेद नंबर 165 का संबंध राज्य के महाधिवक्ता से है, यानी एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट के बारे में कहा जा रहा है। इसके बाद पचपनवें नंबर के प्रश्न को देखिए, यहाँ पर फिर पॉलिटी वाला ही है। राष्ट्रीय ध्वज, यहाँ सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो राष्ट्रीय ध्वज 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, राष्ट्रीय गान 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस और राष्ट्रीय गीत 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। यहाँ किसको कब मान्यता मिलती है ये कहा गया है। और संविधान सभा की अंतिम बैठक तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनचास। अब आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है, यहाँ सही की तलाश आपको करनी है। तो पचपनवा जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी राष्ट्रीय ध्वज बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। ये वाला जो इसमें है राष्ट्रीय ध्वज वाला यानी ए वाला, वो सही है। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ अगर आप ध्यान से देखिए तो राष्ट्रीय ध्वज बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, राष्ट्रीय गान जो है ये चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, इसी प्रकार से राष्ट्रीय गीत जो है ये चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, दोनों एक ही दिन है। उसी क्रम में संविधान सभा की जो अंतिम बैठक है ये चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को होती है। ये कुछ बातें हमने देखी। इसके बाद छप्पनवें नंबर के प्रश्न पर चलते हैं। किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिए गए अधिकार को संविधान की आत्मा कहा गया है और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय में निम्नलिखित में से कौन सी, कौन सी रिट जो है वो जारी हो सकती है। यहाँ पे अनुच्छेद बत्तीस और अधिकार परीक्षा है, मतलब जो यहाँ पे कोई वारंटो कहा जाता है उसके बारे में कहा जा रहा है। अनुच्छेद इकतीस है और अधिकार परीक्षा है, अनुच्छेद बत्तीस है और बंदी प्रत्यक्षीकरण है, अनुच्छेद इकतीस है और बंदी प्रत्यक्षीकरण है, या उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो बताइए इसमें से कौन सा होगा। छप्पनवें नंबर के प्रश्न को आप देख रहे हैं, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा सी वाला, यानी अनुच्छेद नंबर बत्तीस और बंदी प्रत्यक्षीकरण। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा जो आर्टिकल नंबर थर्टी टू है इसको संवैधानिक उपचारों का अधिकार इस नाम से हम लोग जानते हैं, इसे संविधान की आत्मा कहा गया है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर सत्तावनवें नंबर के प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि किस अनुच्छेद, यहाँ पे संविधान संशोधन के बारे में कहा जा रहा है, तो किस संविधान संशोधन के द्वारा मूल अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया और उपाधियों का निषेध, ये किस अनुच्छेद से संबंधित है, ये भी आपको बताना है। तो यहाँ बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर है और अनुच्छेद अठारहवां है।
इसी प्रकार से चौवालीसवां है उन्नीस सौ अठहत्तर वाला और अनुच्छेद अठारह है, बयालीसवां संशोधन है उन्नीस सौ छिहत्तर का और अनुच्छेद सत्रह है, चौवालीसवां है उन्नीस सौ अठहत्तर का और अनुच्छेद सत्रह है और उपरोक्त में से कोई नहीं है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। तो सत्तावनवां जो आप देख रहे हैं इसका बी वाला सही होगा, चौवालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर और अनुच्छेद अठारह, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद अट्ठावनवें नंबर के प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी समिति पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित नहीं है और किस समिति की अनुशंसा पर देश में पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था? तो बलवंत राय मेहता समिति और अशोक मेहता समिति यहाँ दी हुई है, एल एम सिंघवी समिति और अशोक मेहता समिति है, अशोक मेहता समिति और बलवंत राय मेहता समिति है, P N P V N Rao समिति है और बलवंत राय मेहता समिति है। उपरोक्त में से कोई नहीं है या एक से ज्यादा भी हो सकता है, तो इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। अट्ठावनवा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला, यानी पी वी एन राव समिति और बलवंत राय मेहता समिति, जो इसका ऑप्शन है वो कौन सा होगा, डी वाला होगा। इसके बाद उनसठवें को देखिए, उनसठवें में कहा गया है कि संविधान के किस संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रपति के निर्वाचन में निर्वाचन कॉलेज के रूप में, यानी इलेक्टोरल, इलेक्टोरल जो बोर्ड होता है उसके रूप में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली विधानसभा के सदस्यों और केंद्र शासित राज्य पुडुचेरी को भी शामिल किया गया है। ये कौन सा नंबर का अमेंडमेंट था ये आपको बताना है। यहाँ इकहत्तरवां, बहत्तरवां, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां दिया है, तारीखें दी हुई हैं, देखकर बताइए। तो उनसठवां जो है इसका ई वाला हो जाएगा, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा। कहने का मतलब यह है कि यहाँ प्रावधान की अगर बात की जाए तो इसमें ध्यान से देखिए, जो सत्तरवां संशोधन अधिनियम था 1992 वाला, ये आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका ई वाला सही होगा। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर जो अमेंडमेंट का क्रम दिया था वो सही नहीं था, सत्तरवें नंबर का है और 1992 इसका तारीख है, तो यहाँ उसको सही ढंग से जान लीजिए। इसका ई वाला हमने चुना है कि इसमें से कोई नहीं। इसके बाद आगे चलते हैं, साठवें नंबर का जो प्रश्न है उसको देखिए, लक्षद्वीप किस उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है और लद्दाख किसके अंतर्गत आता है ये आपको बताना है। तो कौन सा हाई कोर्ट यहाँ पे अपना काम करता है, केरल उच्च न्यायालय और हिमाचल प्रदेश वाला हाई कोर्ट, या कर्नाटक और हिमाचल, केरल और जम्मू कश्मीर, कर्नाटक और जम्मू कश्मीर, या उपरोक्त में से कोई नहीं। देख लीजिए, तो साठवां जो है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, केरल हाई कोर्ट और जम्मू कश्मीर का जो उच्च न्यायालय है वो इसमें इसमें अधिकार क्षेत्र में आते हैं। केरल उच्च न्यायालय 1956 केरल और लक्षद्वीप पर इसका अधिकार है, जबकि जम्मू कश्मीर वाला जो उच्च न्यायालय है 1928 जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाला, जो कि पहले एक ही में थे अब अलग अलग हो गए हैं, तो इन पर ही अपना अधिकार रखता है। इसके बाद आगे चलते हैं 61 को देखते हैं। तो 61 में कहा गया है कि मणिपुर राज्य के लिए विशेष प्रबंध या प्रावधान और गोवा राज्य के लिए विशेष प्रावधान, इनसे संबंधित जो यहाँ अनुच्छेद है वो कौन कौन से हैं, ये पेयर आपको चुनना है। तो 61 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर आप ध्यान से देखें, यहाँ ई वाले को हम चुनते हैं, मणिपुर राज्य के लिए जो विशेष प्रावधान है वो तीन सौ इकहत्तर सी में है, इसका जो सही इसमें स्थान है वो तीन सौ इकहत्तर सी होगा। और गोवा राज्य के लिए जो विशेष प्रावधान किए जाते हैं वो तीन सौ इकहत्तर आई में है। यहाँ जो इसका खंड है उसी को ध्यान देना है। तो तीन सौ इकहत्तर आई में जो गोवा राज्य है उसके लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। तो इसका जो ई वाला है वो सही है क्योंकि इसमें से कोई भी ठीक नहीं बैठ रहा है। इसके बाद देखिए बासठवें नंबर के प्रश्न को, यहाँ पर भारत की पोजीशन जो तत्कालीन अभी जारी हुए हालिया इंडेक्स है उसमें भारत की पोजीशन दी हुई है, इसमें से जो सही है उसकी तलाश आपको करनी है। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 इसमें इंडिया की रैंक है 52। इसके बाद ease of doing business index 2020 इसमें भारत की रैंक है बासठवीं। इसके बाद ग्लोबल पीस इंडेक्स 2019 का है, इसमें भारत की एक रैंक है। ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स यानी प्रतिस्पर्धा सूचकांक जो होता है 2019 का ये संस्करण है, इसमें भारत का रैंक है चौंसठवां।
और इसके बाद ई वाला जो है वो पहले की तरह है। तो इसमें से सही कौन सा है देख लीजिए। तो बासठवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019, इसमें जो भारत की रैंक है वो बावनवीं है, ये वाला सही है। और बाकी जो है वो सब के सब यहाँ गलत है, इसका सिर्फ ए सही है। कैसे गलत है तो देखिए वैश्विक नवाचार सूचकांक का तो आपने देख ही लिया। Ease of doing business index 2020 वाला जो है इसमें भारत की रैंक कितनी है, तिरसठवीं है, ना कि बासठवीं। और उसके बाद अगर आप देखें वैश्विक शांति सूचकांक को तो इसमें भारत का स्थान है एक सौ इकतालीसवां और यहाँ दिया है एक सौ तिरालीसवां। इसी प्रकार से प्रतिस्पर्धा सूचकांक के बाद आप इसमें जितने भी विकल्प हैं उन्हें देख रहे हैं। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि इसमें ग्लोबल पीस इंडेक्स में एक सौ इकतालीसवां हो गया और ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जो है इंडिया की उसमें रैंक अगर आप देखिए तो ये अड़सठवीं है, यहाँ पर लिखा हुआ है चौंसठवां, इसकी जगह हो जाएगा अड़सठवां। तो यहाँ ये तीनों ही रैंक आप देख रहे हैं भारत की और तीनों गलत है, सिर्फ पहला वाला सही है, इसका ए विकल्प होगा। इसके बाद तिरसठवें प्रश्न को देखिए, गरीबी रेखा से नीचे की लाइन की समीक्षा करने के लिए निम्नलिखित में से किस समिति का गठन किया गया था और वाणिज्यिक बैंकों की पुनर्संरचना के लिए निम्नलिखित में से किस समिति का गठन किया गया था। तो यहाँ जो समितियों का गठन हुआ है उस पर आपको बताना है। तेंदुलकर समिति और आरवी गुप्ता समिति है, भूरेलाल समिति और आरवी गुप्ता समिति है, या तेंदुलकर समिति और एन एस वर्मा समिति है, या भूरेलाल और एन एस वर्मा होंगे, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो तिरसठवां जो आप देख रहे हैं इसका हो जाएगा तेंदुलकर समिति और एन एस वर्मा समिति, जो सी वाला इसका ऑप्शन है वो सही होगा। इसके बाद आगे चलते हैं चौंसठवें प्रश्न को देखिए। चौंसठवें में कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है। विश्व व्यापार संगठन 1995 जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, मतलब स्थापना का वर्ष और हेडक्वार्टर दिया हुआ है। एपेक की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में सिंगापुर में हुई थी। इसके बाद ओपेक की अगर बात की जाए तो यहाँ 1960 और वियना दिया है। दक्षेस की अगर बात की जाए यहाँ हेडक्वार्टर दिया हुआ है तो 1985 और काठमांडू। इसमें से कौन सा आपका सही नहीं है उसकी तलाश आपको करनी है। तो देख लीजिए उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज़्यादा वाला जो विकल्प है उसी को हम चुनेंगे, यानी ई को। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे एपेक यानी जो एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन है उसका फुल फॉर्म है। उसी प्रकार से यहाँ ओपेक का अगर देखा जाए यहाँ एक से ज़्यादा सही है इसलिए इसे चुना गया है। ओपेक का अगर आप फुल फॉर्म देखें, जिससे कि आप यहाँ वियना के तौर पे देख रहे हैं 1960 वाला, तो इसका फुल फॉर्म है the organisation of petroleum exporting countries. इसके साथ सार्क को अगर आप देखें तो the South Asian association for regional corporation, इस प्रकार से ये है, मतलब दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन दक्षेस इसे कहा जाता है। तो ये इसमें जो जितने भी दिए हुए हैं एक से अधिक सही है, इसलिए हम ई को चुनते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ जो पैंसठवें नंबर का प्रश्न है इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी संस्था ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट को जारी करती है और निम्नलिखित में से कौन सी संस्था विश्व आउटलुक रिपोर्ट को जारी करती है। ये दो अलग अलग रिपोर्टों के नाम दिए हुए हैं। तो यहाँ देख लीजिए ए वाला जो है इसमें कहा जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ और संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन। इसके बाद वर्ल्ड बैंक और संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इस प्रकार से दिया हुआ है। आप देखकर बताइए कि इसमें से कौन सा होगा। तो पैंसठवें नंबर का जो ये प्रश्न आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर होगा वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, यानी इसका जो डी वाला है वो सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66 को देखिए। प्रसाद योजना के अंतर्गत कितने शहरों में तीर्थ स्थलों का समग्र विकास किया जा रहा है या यह ऐसा किए जाने का प्रावधान है, और इस योजना के अंतर्गत शामिल किए गए शहरों में निम्नलिखित में से कौन सा शहर नहीं आता है। तो यहाँ दिया हुआ है बारह शहरों को शामिल किए जाने का प्रावधान है, भोपाल इसमें शामिल नहीं है, पंद्रह और द्वारिका, बारह और वाराणसी और पंद्रह और पुरी, इसमें से कौन सा होगा? तो ये बारह और भोपाल वाला हो जाएगा। इसका जो पेयर आप देख रहे हैं बारह और भोपाल वाला सही होगा, यानी ए वाला। इसके बाद आगे चलते हैं सिक्सटी सेवन को देखिए। इसमें कहा जा रहा है कि कौन सी कंपनी नवरत्न कंपनी नहीं है और कौन सी कंपनी महारत्न कंपनी नहीं है, ये आपको चुनना है। तो यहाँ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और कोल इंडिया लिमिटेड का नाम आता है, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और राष्ट्रीय खनिज विकास निगम का नाम आता है। इसके अलावा भारत इलेक्ट्रिकल लिमिटेड और गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया का नाम आता है। इसके अलावा पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन और भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड का नाम आता है। आप चुनिए इसमें से कौन सा होगा। तो 67 को आप देख रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और राष्ट्रीय खनिज विकास निगम, ये दोनों जो है इसमें पेयर के तौर पर चुने जाएंगे। इसे आपने देखा, इसका बी वाला सही है। इसके बाद 68 को देखिए, यहाँ पर लोक कार्यक्रम और ग्रामीण प्रौद्योगिकी संवर्धन परिषद, इसका मुख्यालय कहाँ पर है ये आपको बताना है, और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब की गई थी ये भी आपको बताना है। तो नई दिल्ली और 6 जुलाई 1927, मुंबई और 6 जुलाई और 1927, नई दिल्ली और 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस और मुंबई और 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस, ये कुछ तारीखें इसमें दी हुई हैं और स्थान के नाम दिए हैं। तो देखकर बताइए इसमें से कौन सा होगा। अड़सठवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली और 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस, यानी इसका जो सी वाला पेयर है वो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, यहाँ कहा गया है कि 2500 करोड़ रुपए से कम शेयर मूल्य वाली जो कंपनियां हैं उनको क्या कहा जाता है और शेयर मूल्य को प्रति शेयर अर्जित आय से भाग देने पर क्या प्राप्त होता है। ये थोड़ा सा इकोनॉमी पूछी गई है, तो इसमें से कौन सा होगा। देखिए मिड कैप कंपनियां कहा जाता है और पीई अनुपात कहा जाता है, इस स्मॉल कैप कंपनियां कहा जाता है और पीई अनुपात कहा जाता है, या इन्हें मिड कैप कंपनियां और स्क्रिप शेयर के नाम से जानते हैं, और इसका इसमें आप देख रहे हैं डी वाला स्मॉल कैप कंपनियां और स्क्रिप शेयर के नाम से जानते हैं, इस प्रकार से दिया हुआ है। तो ये दो प्रश्न है, मतलब दोनों जुड़े हुए हैं आपस में। बताइए इसमें से कौन सा होगा। 69 का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, यानी मिड कैप कंपनियां और पीई अनुपात, यही वाला इसका पहला सही है। नेक्स्ट, यहाँ पर रेजिडेक्स जो इंडेक्स है उसके बारे में कहा जा रहा है कि इसको 11 जुलाई 2017 को कितने शहरों के लिए जारी किया गया और इस सूचकांक को किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है ये भी आपको बताना है। तो यहाँ पर विकल्प दिया हुआ है रिजर्व बैंक और राष्ट्रीय आवास बैंक का नाम है और संख्या दी हुई है कितने शहरों में ये जारी हुआ था। तो सत्तरवें नंबर के प्रश्न को आप देखिए, इसमें पांच शहरों में ये जारी किया जाता है, मतलब पांच शहरों के लिए, और राष्ट्रीय आवास बैंक के द्वारा इसको जारी किया जाता है। तो यहाँ पर पांच और राष्ट्रीय आवास बैंक वाला जो सी वाला विकल्प है वो सही है। और 11 जुलाई 2007 को पहली बार राष्ट्रीय आवास बैंक ने देश के अलग अलग हिस्सों में भूमि के मूल्यों में होने वाले उतार चढ़ाव को निगरानी करने के लिए, मतलब उस पर ध्यान देने के लिए रेजिडेक्स सूचकांक को जारी किया था। और प्रारंभ में इसे देश के जो पांच शहर हैं, पांच कौन कौन से हैं, तो दिल्ली है, बेंगलुरु है, भोपाल, मुंबई और कोलकाता, यहाँ के लिए इसको जारी किया गया था। इसके बाद आगे चलते हैं 71 की ओर। 71 में कहा गया कि बैंकिंग लोकपाल योजना को कब शुरू किया गया था और मुद्रा बैंक योजना को कब शुरू किया गया था, ये दोनों चीजें आपको बतानी है। डेट नीचे दी हुई है, 1994 और 2013, 1995 और 13, 1994 और 2015 और 1995 और 2015, इसमें से कौन सा होगा? तो 71 को जैसे कि आपने देखा इसका डी वाला हो जाएगा 1995 और 2015, ये डी वाला इसका सही है। बैंकिंग लोकपाल योजना 14 जून, इसकी जो एग्जैक्ट डेट है 14 जून उन्नीस सौ पंचानवे और मुद्रा बैंक योजना 8 अप्रैल 2015। इसके बाद आगे चलते हैं 72 को देखिए, कौन सी पंचवर्षीय योजना डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित थी और किस पंचवर्षीय योजना के दौरान 20 सूत्रीय कार्यक्रम को शुरू किया गया। तो ये दोनों जो फाइव ईयर प्लान है उनके नाम आपको बताने हैं, कौन सा क्रम था। 12 पंचवर्षीय योजना है आप जानते हैं, तो इसमें से कौन सा पेयर होगा 72 का, इसका हो जाएगा बी वाला, चौथी पंचवर्षीय योजना और पांचवी पंचवर्षीय योजना, ये जो पेयर है यही सही है। इसके बाद 73 को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, ये थोड़ा सा साइंस केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। आवर्त सारणी की खोज मेंडलीव ने की थी, यानी उसको विकसित मेंडलीव ने किया था। पीएच मान इसको विकसित करने वाले सोरेनसन थे। प्रोटॉन की खोज चैडविक के द्वारा की गई थी और इलेक्ट्रॉन की जो तरंग प्रकृति होती है, द्वैती प्रकृति होती है, तो यहाँ तरंग प्रकृति का जो व्यवहार है उसका अध्ययन डी ब्रॉगली के द्वारा किया गया था।
अब आप बताइए इसमें से कौन सा सही नहीं है, जो गलत है उसकी तलाश आपको करनी है। तो 73 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी वाला। यहाँ गलत हमें खोजना था, प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी, चैडविक ने नहीं की थी। चैडविक ने किसकी की थी आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये वाला इसका पेयर जो है ये सही नहीं है और इसीलिए हम इस पर टिक लगाते हैं। इसके बाद 74 को देखिए, इसमें कहा गया है कि सही विकल्प का चयन कीजिए। अब यहाँ जो सही है उसकी तलाश आपको करनी है। तो ग्लॉबर साल्ट, इसके आगे लिखा हुआ है इसका एग्जैक्ट जो कॉम्बिनेशन होता है ये सोडियम सल्फेट है। सोडा ऐश जो है ये असल में कैल्शियम सल्फेट होता है। गैलेना जो है ये असल में सोडियम कार्बोनेट होता है और जिप्सम जो है ये लेड सल्फाइड होता है, ऐसे दिया हुआ है। आप बताइए इसमें से सही कौन सा है? 74 तो इसका ए हो जाएगा ग्लॉबर साल्ट जो है ये सोडियम सल्फेट, ये वाला सही है। बाकी जितने दिए हैं सब के सब झूठ बोल रहे हैं, जितने दिए हैं सब गलत है। कहने का मतलब यह है कि सोडा ऐश का हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट और यहाँ दिया है कैल्शियम सल्फेट, गैलेना का हो जाएगा लेड सल्फाइड और जिप्सम का हो जाएगा कैल्शियम सल्फेट, इस प्रकार से होगा। इसके बाद आगे चलते हैं 75 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि लकड़ी के संघटकों की औसत मात्रा के अनुसार संघटकों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं उनको डिक्रीजिंग आर्डर में आपको अरेंज करना है। तो देख लीजिए कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, राख और नाइट्रोजन, इसी प्रकार से ये क्रम जो है अलग अलग तरीके से अरेंज किया गया है। तो इसमें डिक्रीजिंग आर्डर में आपको अरेंज करना है, यानी पहले जो है ज़्यादा वाला और सबसे अंत में सबसे कम वाला, इस क्रम में। तो पचहत्तरवें का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो इसका ए वाला हो जाएगा, मतलब ए वाले का तात्पर्य क्या है? कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, राख और नाइट्रोजन, ये इसका क्रम है। कार्बन जो है ये fifty percent, hydrogen six percent, oxygen जो है ये फोर्टी थ्री, नाइट्रोजन को अगर आप देखिए तो जीरो पॉइंट थ्री जीरो और राख का हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो, इस हिसाब से इसे अरेंज करेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, मतलब कार्बन के बाद दूसरे नंबर पर क्या है? ऑक्सीजन है। यहाँ 76 को देखिए, यहाँ कहा गया कि विद्युत बल्ब जलाने के लिए किस कांच का इस्तेमाल किया जाता है। विद्युत बल्ब का जो कांच का गोला होता है वो किस चीज़ का बना हुआ होता है, ये आपको बताना है। और पराबैंगनी लैंप्स जो होते हैं यानी अल्ट्रावायलेट लैंप्स होते हैं, उनके बल्ब को बनाने के लिए किस कांच का इस्तेमाल किया जाता है, कांच की वेरायटी आपको बतानी है। तो यहाँ पायरेक्स और क्रुक्स जो ग्लास होता है वो दिया है, फ्लिंट ग्लास है और क्रुक्स ग्लास है, पायरेक्स है और सिलिका है और फ्लिंट और सिलिका है, इसमें से कौन सा होगा? तो 76 को जैसा आप देख रहे हैं ये फ्लिंट फ्लिंट कांच और सिलिका कांच होगा। इसमें जो बी वाला विकल्प है, माफ कीजिएगा, इसका जो डी वाला विकल्प है वो सही होगा, फ्लिंट कांच और सिलिका कांच, ये जो डी वाला ऑप्शन है ये सही है। इसके बाद 77 को देखते हैं। 77 में ये कहा गया कि गद्दों और सोफे के निर्माण में किस प्रकार के रेशों का इस्तेमाल किया जाता है और कुर्सी, मेज और पाइप बनाने के लिए किस थर्मोप्लास्टिक का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ नाम दिया है रेयान और पॉलीथीन, पॉलिएस्टर और पॉलीथीन, रेयान और पॉलीस्टाइरीन, पॉलिएस्टर और पॉलीस्टाइरीन, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? 77 तो इसका बी हो जाएगा पॉलिएस्टर और पॉलीथीन, जो बी वाला ऑप्शन है पॉलिएस्टर और पॉलीथीन वाला, यही सही है। इसके बाद 78 को देखिए, सेटिल पॉमिटेट नाम का जो ईस्टर यौगिक है ये किस प्रकार के मोम में पाया जाता है और किस प्रकार के मोम को ब्राजील वैक्स या पॉम वैक्स के नामों से जाना जाता है। यहाँ मोम की वेरायटी दी हुई है, तो मधुमक्खी वाला मोम और पैराफिन मोम, स्पर्मसेटी मोम और पैराफिन मोम, या मधुमक्खी का मोम और कार्नोबा, या स्पर्मेसेटी और इसके अलावा कार्नोबा। यहाँ विकल्प दिया है, देखकर बताइए। तो 78 का हो जाएगा स्पर्मेसेटी और कार्नोबा मोम, इसका जो सी वाला ऑप्शन है, यहाँ पे डी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसका जो डी वाला विकल्प है जिसमें कि स्पर्मेसेटी और कार्नोबा दिया है वो परफेक्ट है। आगे चलते हैं 78 का डी, 79 को देखिए, यहाँ पर जो विकल्प दिया है उससे पहले प्रश्न को देखते हैं। तो फिनोलिक रॉल इसके निर्माण में निम्नलिखित में से किसका इस्तेमाल किया जाता है, मतलब क्या उसमें घटक होता है, और किस प्रकार के साबुन में सामान्यतः पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है। तो नेप्थलीन दिया हुआ है और उसके अलावा द्रव साबुन दिया है यानी लिक्विड सोप, इसके अलावा यूरोट्रोपिन है और लिक्विड सोप है, नेप्थलीन है और ट्रांसपेरेंट सोप है, इसके अलावा यूरोट्रोपिन है और ट्रांसपेरेंट सोप है। इसमें से कौन सा होगा पेयर?
तो 79 का जो करेक्ट आंसर है वो यूरोट्रोपिन और लिक्विड सोप होगा, यानी इसका जो बी वाला विकल्प है वो सही। इसके बाद आगे चलते हैं, अस्सीवें नंबर के प्रश्न को देखिए। क्वेश्चन नंबर 80 में कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है और कौन सी राशि व्युत्पन्न राशि नहीं है, ये आपको बताना है। तो त्वरण और क्षेत्रफल, विस्थापन और आयतन, संवेग और कार्य, दूरी और विद्युत तीव्रता, उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा। तो अस्सीवें नंबर के प्रश्न को आप देखें तो दूरी और जो विद्युत तीव्रता है वो इसका सही विकल्प हो जाएगा, मतलब यहाँ पे ये व्युत्पन्न राशि के तौर पर नहीं देखी जाती। इसके बाद आगे चलते हैं 81 को देखिए, यहाँ पर पैमाना दिया हुआ है। तो एक पिकोमीटर जो है ये इक्वल होता है ten to the power minus fifteen metre के, एक नैनोमीटर इक्वल होता है ten to the power minus nine metre के, एक माइक्रोमीटर इक्वल होता है ten to the power minus six के और एक सेंटीमीटर इक्वल होता है ten to the power minus two metre के। इसमें से जो गलत हो उसकी तलाश आपको करनी है, तो आप देख लीजिए 81 का जो करेक्ट आंसर है वो पिकोमीटर वाला हो जाएगा, ten to the power minus twelve इसकी कोटि होती है और यहाँ दिया है दस की घात माइनस पंद्रह, तो ए वाला इसका सही है। इसके बाद 82 को देखिए, यहाँ पर सही विकल्प की तलाश आपको करनी है। वायुमंडलीय दाब के आगे लिखा है बोलोमीटर, ऊष्मा की मात्रा के आगे लिखा है कैलोरीमीटर, वायुमंडलीय दाब के आगे लिखा है हाइड्रोफोन और ध्वनि की तीव्रता के आगे लिखा है पायरोमीटर। उपरोक्त में से कोई नहीं का भी विकल्प है, तो आप देख सकते हैं इसमें से कौन सा होगा। 82 का करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ये हो जाएगा बी वाला, ऊष्मा की मात्रा और कैलोरीमीटर वाला। इसमें जो करेक्ट आंसर है वो ऊष्मा की मात्रा और कैलोरीमीटर वाला सही है, बाकी जितने हैं वो सब यहाँ पर गलत है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ सही की तलाश करनी थी। नेक्स्ट जो है, यहाँ अगर आप देखिए तो ऊष्मीय विकिरण जो है ये बोलोमीटर के द्वारा नापा जाता है और ऊष्मा की मात्रा आपने देखा ही, वायुमंडलीय जो आर्द्रता होती है वो हाइग्रोमीटर से नापी जाती है और ध्वनि की तीव्रता ये फोनोमीटर से नापी जाती है। तो यहाँ जितने भी इंस्ट्रूमेंट दिए हैं सब गलत थे, सिर्फ ऊष्मा की मात्रा वाला सही था। 83 को देखिए, 83 में ये कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। तो डायनामो जो है ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, विद्युत सेल जो है ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, माइक्रोफोन जो है ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है और परमाणु बम जो है ये रासायनिक ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा में बदलता है। तो आप बताइए इसमें से सही कौन सा है, और जो सही है वो आपको तलाशना नहीं है, जो गलत है उसकी तलाश करनी है। देख लीजिए, तो 83 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला। यहाँ दिया है माइक्रोफोन यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, जबकि ये यांत्रिक, यहाँ अगर आप देखिए तो पवन चक्की जो है ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करती है। यहाँ यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का काम डायनामो भी करता है और पवन चक्की का भी वही काम होता है। उसके जो पंखे होते हैं वो घूमते हैं तो उससे यांत्रिक ऊर्जा उत्पन्न होती है और इसको बिजली में कन्वर्ट करके ऊर्जा प्राप्त की जाती है। माइक्रोफोन यहाँ पे ये काम नहीं करता है। इसके बाद आगे चलते हैं, तो इसमें गलत की तलाश करनी थी, सी वाला होगा। 84 को देखिए, यहाँ पर ध्वनि के स्रोत दिए हैं और उनकी तीव्रता डेसिबल में दी हुई है, डेसिबल मात्रक है। तो सामान्य बातचीत से जो ध्वनि उत्पन्न होती है उसकी तीव्रता 30 से 40 डेसिबल है। शोर जो होता है मतलब हल्ला गुल्ला होता है तो उसमें जो 80 डेसिबल के आसपास की ध्वनि है या उससे ज़्यादा की होती है वो यहाँ पे उत्पन्न होती है। सायरन जैसे कि पुलिस की गाड़ी या एंबुलेंस का जो सायरन होता है उससे 130 से लेकर 150 और कारखाने जो होते हैं वहाँ पे 100 से लेकर 120 वाला जो आंकड़ा है वो पार कर जाता है। इस प्रकार से ये रेंज दी है, तो इसमें से गलत कौन सा है ये आपको तलाशना है। चौरासीवें का हो जाएगा सी वाला, सायरन जो पुलिस और एंबुलेंस का होता है उसमें 130 से लेकर 150 डेसिबल वाला, ये वाला जो दिया है ये गलत है। 110 से लेकर 120 वाले जो रेंज है वो इसकी होती है, तो यहाँ सी वाला जो विकल्प है वो तलाशा जाएगा, यानी ये सही नहीं है सी वाला। इसके बाद देखिए पचासीवें को, यहाँ कहा गया, इसे आप ध्यान से देखिए, इसमें कहा गया कि चिकित्सा और औद्योगिक क्षेत्र में किस प्रकार की किरणों का इस्तेमाल किया जाता है और रेडियो, टेलीविजन, रडार और टेलीफोन में किस तरह की तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है। दो अलग अलग प्रश्न है, तो एक्स किरणें और लघु रेडियो तरंगे, इसके बाद गामा और लघु रेडियो तरंगे यानी शॉर्ट रेडियो वेव्स के बारे में कहा जा रहा है, और एक्स किरणें और दीर्घ रेडियो तरंगे यानी जो लॉन्ग रेडियो वेव्स है, और फिर गामा रेज है और दीर्घ रेडियो तरंगे, इसमें से कौन सा होगा? तो 85 को आप ध्यान से देख लीजिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा, यानी एक्स किरणें और लघु रेडियो तरंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, छियासीवें को देखिए, निम्नलिखित में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है और निर्वात में कितनी होती है? तो निर्वात में आप जानते हैं कि three into ten to the power eight होती है मीटर पर सेकंड में, लेकिन सबसे ज्यादा प्रकाश की चाल इसमें से किस मीडियम में होती है ये आपको बताना है। तो 86 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा, यहाँ अगर आप ध्यान से देखें तो इसका डी हो जाएगा, पानी और तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकंड वाला जो विकल्प है ये सही है इन सब में। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ सत्तासीवें प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो हीरे का चमकना ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है उसकी वजह से होता है। मरीचिका जो है ये प्रकाश के विवर्तन से होती है और आका, आकाश और समुद्र का जो नीला रंग हम देखते हैं वो असल में प्रकीर्णन की वजह से दिखाई देता है, और तारों का टिमटिमाना ऐसा होता नहीं है लेकिन हमें महसूस होता है, तो ये प्रकाश के अपवर्तन की वजह से होता है। ये सब प्रकाश के अंतर्गत होने वाली क्रियाएं हैं। तो इसमें से कौन सा सही नहीं है इसकी तलाश आपको करनी है। तो 87 को आप देख लीजिए, इसका जो बी वाला है मरीचिका, ये जो मिरेज होता है ना ये विवर्तन से नहीं बल्कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन की वजह से ही होता है। यहाँ भ्रम पैदा हो जाता है कि दूर कहीं पानी है ऐसा लगता है, ये भ्रम उपस्थिति होती है, इसे आपने देखा, तो इसका जो बी वाला है वो सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर अल्जाइमर रोग जो होता है इसमें पूछा यह गया है कि मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, और सिलिकोसिस नाम का जो रोग होता है इसमें मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो अल्जाइमर और सिलिकोसिस इससे प्रभावित होने वाले अंगों का जो पेयर है वो आपको चुनना है। तो इसमें आप ध्यान दीजिए कि अल्जाइमर जो है ये मस्तिष्क की बीमारी है, मतलब याददाश्त कमजोर होने लगती है और आदमी सब कुछ भूलने लगता है। बुढ़ापे में अक्सर ऐसा हो जाता है और आदमी यहाँ तक कि अपना नाम भी भूल जाता है, इतनी ज़्यादा याददाश्त कमजोर हो जाती है। तो मस्तिष्क और यकृत, इसके अलावा यकृत और हृदय और यकृत ऐसे दिया हुआ है, तो मस्तिष्क वाला पेयर सही होगा, इसका अट्ठासीवें का कौन सा हो जाएगा, सी वाला होगा, मस्तिष्क और फेफड़ा। सिलिकोसिस जो है ये फेफड़े को प्रभावित करता है और अल्जाइमर मस्तिष्क को। इसके बाद आगे चलते हैं, नवासीवें को देखिए, इसमें कहा गया है कि कौन सा सही नहीं है। गंडमाल जो है आयोडीन की कमी से होता है, क्वाशिरकोर जो है ये प्रोटीन की कमी से होता है, मुर्गियों का जो रिकेट्स है ये विटामिन ए की कमी से होता है, और मधुमेह जो है ये इंसुलिन की असंतुलन से हो जाता है। तो इसमें से कौन सा आपका गलत है ये आपको तलाशना है। नवासीवें का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। मुर्गियों में जो रिकेट्स की बीमारी होती है वो विटामिन ए की कमी से होती है, ये वाला गलत है। रिकेट्स किसी में भी हो, मुर्गियों में हो चाहे इंसान में हो चाहे बंदर में हो, यहाँ पर अगर होगा तो वो विटामिन डी की कमी से होगा, ये एक पक्की बात है। यहाँ विटामिन ए कहाँ से आ गया, और जो गलत है उसी की तलाश करनी है। इसके बाद नब्बे नंबर का जो प्रश्न है उसको देखिए, यहाँ कहा गया गोल्डन आवर, ये गोल्डन आवर किससे संबंधित है, और उसके बाद आगे लिखा है कि हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा खनिज आवश्यक होता है। तो जो हृदयघात होता है उसमें गोल्डन आवर जो समय होता है वो संबंध रखता है, और यहाँ पर हृदय की धड़कन नियंत्रित करने वाला जो पदार्थ है यानी खनिज मिनरल के तौर पे आप देख रहे हैं वो कौन सा होगा, पोटेशियम होगा। तो इसका ए वाला सही है। गोल्डन आवर वो समय होता है कि उस समय अगर रोगी को हृदयघात होने के बाद यानी हार्ट अटैक होने के बाद अस्पताल पहुंचाया जाए तो वो बच सकता है, उपचार के द्वारा उसे बचाया जा सकता है। मतलब ये पढ़ने वाला जो पहला घंटा, एक घंटे का समय होता है, उसको गोल्डन आवर के नाम से जाना जाता है। इसके बाद 91 को देखिए, चुकंदर में हार्ट राट रोग, ये जो रोग है ये किस तत्व की कमी से होता है, और पत्ता गोभी जो होती है उसमें विप टेल नाम का जो रोग है वो किस तत्व की कमी से होता है। यहाँ पर दो अलग अलग लिखा हुआ है, पत्ता गोभी को कॉलीफ्लावर कहा जाता है और चुकंदर जो है उसे आप देख रहे हैं।
तो यहाँ जस्ता और नाइट्रोजन लिखा है, बोरान और नाइट्रोजन लिखा है, जस्ता और मॉलिब्डेनम लिखा है और बोरान और मॉलिब्डेनम लिखा है, तो कौन सा पेयर सही होगा? 91 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, यानी बोरान और मॉलिब्डेनम, इसका जो डी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद 92 को देखिए, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है। तो मलेरिया जो है ये प्रोटोजोआ से होता है, पोलियो विषाणु से होता है, प्लेग विषाणु से होता है और गंजापन जो है ये कवक से होता है, और ई वाला आप देख ही रहे हैं, तो इसमें से कौन सा होगा? 92, 92 का सी हो जाएगा। प्लेग जो है ये विषाणु से होता है ऐसे दिया है, जबकि प्लेग जो है वो जीवाणु से होता है, ये विषाणु जनित रोग नहीं है, बाकी जितने हैं वो सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ 93 को देखिए, कौन सा हार्मोन पादप हार्मोन नहीं है? जंतु हार्मोन और पादप हार्मोन कौन कौन से होते हैं आपको पता होना चाहिए। तो इसमें से कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? एब्सिसिक अम्ल, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन और एथिलीन, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो 93 जो है इसका ई हो जाएगा। सामान्यतः जो पादप हार्मोन होते हैं इनके पांच वर्ग होते हैं, एब्सिसिक अम्ल होता है, ऑक्सिन होता है, साइटोकाइनिन होता है, एथिलीन होता है और जिब्रेलिन होता है। तो इसमें जितने हैं सब पादप हार्मोन ही है, तो इसलिए ई वाले को हम चुनते हैं। इसके बाद 94 को देखते हैं। 94 में ये कहा गया है कि बिहार की जनगणना 2011 के हिसाब से बिहार की कुल साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर, ये दोनों क्या है आपको बताना है। तो महिलाओं की साक्षरता की स्थिति सेंसस 2011 जो बिहार का था उसमें काफी खराब थी। अब यहाँ पे देख लीजिए कितनी थी, तो ये परसेंटेज दिया हुआ है। 94 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा 61.80% की टोटल लिटरेसी थी, और उसके अलावा जो महिला साक्षरता है वो इक्यावन दशमलव पाँच जीरो है, तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। ये हमने देखा। 95 को देखिए, बिहार जनगणना 2011 के हिसाब से सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले और सबसे कम जनसंख्या वाले जिले का नाम आप बताइए। तो इसमें पश्चिमी चंपारण और कैमूर है, पटना और कैमूर है, इसी प्रकार से और दो विकल्प है, तो इसमें से कौन सा होगा? 95 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा पटना और शेखपुरा। 95 को अगर आप देखिए तो यहाँ पटना और शेखपुरा वाला जो विकल्प है वो सही है। इसके बाद 96 को देखिए, बिहार जनगणना 2011 के हिसाब से दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर और नगरीय जनसंख्या, इसका प्रतिशत क्या है आपको बताना है। तो नाइन, यहाँ पे 25.4% है और 13.1 है, 24.5% है और 13.1 है। इसी प्रकार से दो और ऑप्शन दिए हुए हैं। तो यहाँ दशकीय जो डिकेडल ग्रोथ रेट होती है वो आपको बतानी है और अर्बन जो जनसंख्या है उसका परसेंटेज बताना है। तो अर्बन पॉपुलेशन काफी कम है, लेकिन कितनी है ये आपको पता होना चाहिए। 96 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा twenty four, twenty five point four percent और 11.3%, ये वाला जो इसका ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, 97 को देखिए, बिहार राज्य से संबंधित कौन सा विकल्प सही नहीं है ये आपको बताना है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का देश में तेरहवां स्थान है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि जनसंख्या घनत्व के बारे में कहा गया है, तो ये एक हज़ार इकसठ प्रति वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बिहार का देश में क्रम में पहला स्थान है और जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का देश में अगर क्रम देखा जाए तो तीसरा है। इस प्रकार से ये दिए हुए हैं, सेंसस का आंकड़ा दिया है, आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा सही नहीं है, जो गलत है उसकी तलाश करनी है। तो 97 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी वाला। यहाँ जो डेंसिटी दी हुई है, पॉपुलेशन डेंसिटी, वो एक हज़ार इकसठ दी है, जबकि असल में यहाँ, यहाँ जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो कितनी है, ग्यारह सौ छः है। ये ग्यारह सौ छः होगा ना कि एक हज़ार इकसठ, तो इसलिए इसमें जो बी वाला ऑप्शन है वो सही होगा, मतलब ये परफेक्ट नहीं है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ 98 को देखिए, वेद में मगध का सबसे पहले उल्लेख कहाँ पे प्राप्त होता है, मतलब किस वेद में प्राप्त होता है ये आपको बताना है। और मगध की जो प्राथमिक राजधानी थी या प्रारंभिक राजधानी थी उसका नाम बताना है। तो ऋग्वेद और वैशाली होगा, अथर्ववेद और वैशाली होगा, ऋग्वेद और गिरिवज्र होगा या अथर्ववेद और गिरिवज्र होगा, इसमें से कौन सा होगा? तो 98 का आप जानते हैं कि अथर्ववेद में मगध का पहली बार उल्लेख प्राप्त होता है और गिरिवज्र इसकी पहली राजधानी थी, तो इसका जो डी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद आगे चलते हैं 99 को देखिए, नालंदा से प्राप्त मुद्रालेख में किस शासक को महाराजा धीराज कहा गया है और जिसने दरभंगा राजवंश की स्थापना की थी उसका भी नाम आपको बताना है।
तो यहाँ अवंती वर्मन और सुचंद्र वर्मन का नाम दिया है। इसके बाद महापद्मनंद और सुचंद्र वर्मन का नाम दिया है। इसके बाद अवंती वर्मन और महापद्मनंद के साथ महेश ठाकुर है। तो महेश ठाकुर ने दरभंगा राजवंश की स्थापना की थी और बाकी जो राजा का नाम है उसे पकड़िए। तो 99 का इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा अवंती वर्मन और महेश ठाकुर। इसका जो सी वाला ऑप्शन है वो सही है। नालंदा से प्राप्त जो मुद्रा लेख है उसमें अवंती वर्मन को महाराजा अधिराज कहा गया है, ये आप जानिए। इसके बाद देखिए 100 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें कहा जा रहा है कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक का नाम आपको बताना है और 1922 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो गया अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता किसने की थी ये आपको बताना है। तो नीचे विकल्प दिया है 100 नंबर का, इसमें सरल विकल्प है, आप आराम से पकड़ सकते हैं। इसमें कोई भी नहीं होगा या एक से ज़्यादा भी हो सकता है। असल में यहाँ नाम दिया ही नहीं है। यहाँ जो सही पेयर होगा वो ये होगा कि जयप्रकाश नारायण जो है वो बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे और 1922 में जो गया का इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था इसके अध्यक्ष चितरंजन दास थे। यहाँ पे जयप्रकाश नारायण और चितरंजन दास का नाम होना चाहिए जो कि इस पेयर में कहीं भी दिखाई नहीं देता है, इसलिए हम ई को चुनते हैं। इसके बाद 101 को देखिए, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य में मिथिला के महान कवि विद्यापति के पदों को गाया जाता है और नृत्य किया जाता है और कौन सा लोक नृत्य बिहार से संबंधित नहीं है उसको भी आपको चुनना है। तो यहाँ आप देख रहे हैं खोलडिन नृत्य है और धोबिया है, झिझिया और पौड़िया है, खोलडिन और भगोड़िया है, इसके अलावा झिझिया और लौंडा है, इसके बाद कोई नहीं या एक से ज़्यादा भी हो सकता है। तो एक सौ एक आप देख रहे हैं इसका ई वाला हो जाएगा, इसमें से कोई भी ठीक ठाक बैठ नहीं रहा है। सही क्या है, विद्यापति का जो नृत्य है इसको विदपतिया नृत्य खुद ही कहा जाता है। इसमें विद्यापति की जितनी भी पदावली है उसको गाया जाता है। और भगोरिया नृत्य जो होता है ये बिहार का नहीं है बल्कि ये एमपी का है। एमपी में जो भील जनजाति होती है वो इसको करती है। तो यहाँ जो पेयर है उसमें भगोरिया दिया तो है लेकिन उसके साथ जो विदपतिया नृत्य है वो नहीं दिया। इसके बाद चलते हैं आगे, 102 नंबर का जो प्रश्न है उसको देख लीजिए। इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोकगीत बिहार से संबंधित नहीं है और निम्नलिखित में से किस लोकगीत में भगवान शिव की स्तुति की जाती है। तो लगनी और दीनाभद्री दिया है, बिजमैल और दीनाभद्री दिया है, भाखा और नचारी दिया है, इसके बाद सलहेस और नचारी दिया है। तो इसमें से कौन सा होगा? देखिए लगनी, बिजमैल और सलहेस ये तीनों ही बिहार के हैं, लेकिन भाखा जो है ये बिहार से संबंधित नहीं है। तो इसमें जो सी वाला ऑप्शन है वही सही होगा। भाखा लोक नृत्य और नचारी वाला, भाखा कहाँ से संबंधित है? तो ये जम्मू कश्मीर से जुड़ा है और नचारी में भगवान शिव की स्तुति की जाती है, तो सी वाला इसका ऑप्शन। इसके बाद आगे चलते हैं, 103वें नंबर का प्रश्न देखिए, किस मेले का आयोजन बांका जिले में प्रतिवर्ष मकर संक्रांति यानी जो खिचड़ी का पर्व होता है उस पर किया जाता है? राम जानकी मेला या जानकी नवमी मेला भी इसको कहा जाता है। इसके बाद मंदार मेला, सिंहेश्वर थान का मेला और सौराठ मेला, इसमें से कौन सा होगा? तो एक सौ तीनवां जो है इसका बी हो जाएगा, ये मंदार मेला है जो कि मंदार पहाड़ी पर बांका जिले में आयोजित किया जाता है और मकर संक्रांति इसका डेट है, तो इसका बी वाला ऑप्शन होगा। इसके बाद एक सौ चारवें नंबर के प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है। तो विश्व शांति स्तूप राजगीर, गुरुद्वारा हांडी साहब दानापुर, हरिनाथ मंदिर गया और चैतन्य महाप्रभु का मंदिर पटना। इसमें से जो गलत हो उसकी तलाश आपको करनी है, तो इसका सी वाला हो जाएगा हरिनाथ मंदिर जो है ये सोनपुरा में है, न कि गया में। यहाँ जो स्थान है वो गलत दिया है। इसके बाद एक सौ पांचवें को देखिए, बिहार से संबंधित कौन सा विकल्प इसमें सही नहीं है। बिहार के संबंध में कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो नेपाल की सीमा को स्पर्श करने वाले बिहार के जिलों की संख्या सात है, यूपी से स्पर्श करने वाले बिहार के जिले पांच हैं, झारखंड से टच करने वाले बिहार के जिले नौ हैं और वेस्ट बंगाल से टच करने वाले तीन हैं, ऐसा दिया हुआ है। अब इसमें से जो गलत है उसकी तलाश आपको करनी है। तो एक सौ पांचवां जो प्रश्न है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला। यूपी से सीमा टच करने वाले जो जिलों की संख्या दी है वो असल में सात है, यहाँ पर जो इसका उत्तर प्रदेश वाला दिया है ये गलत है। इसके बाद एक सौ छहवें नंबर के प्रश्न की ओर चल, यहाँ देखिए बिहार की किस नदी का उद्गम उत्तरी छोटा नागपुर के पठार से होता है और बिहार की किस नदी का उद्गम बटपाड़ से होता है, ये दोनों चीजें हैं। तो फल्गु नदी और अजय नदी है, पुनपुन और अजय है, फल्गु और गंडक है, पुनपुन और गंडक है। इसमें से विकल्प देख लीजिए और बताइए।
तो एक सौ छठवां जो है इसका फल्गु और अजय हो जाएगा, ठीक है। इसमें जो यहाँ उद्गम की बात की जा रही है फल्गु और अजय वाला क्षेत्र होगा। इसके बाद एक सौ सातवें को देखिए, एक सौ सातवें में कहा गया है कि ककोतल जलप्रपात ये कहाँ पर स्थित है और भागलपुर शहर ये किस नदी के किनारे है, ये भी आपको बताना है। तो नवादा और सरयू, सरयू दिया है, बक्सर और सरयू दिया है, नवादा और गंगा दिया है और उसके बाद बक्सर और गंगा दिया है, इसमें से कौन सा होगा? तो इसका हो जाएगा नवादा और गंगा, ये वाला इसका सही होगा। इसके बाद 108 को देखिए, यहाँ पर बिहार के प्रमुख जो कैनाल्स हैं उनके नाम दिए हैं और उसके जो बेनिफिशियल, बेनिफिशियरी डिस्ट्रिक्ट है उनके नाम दिए हुए हैं। तो कमला नहर दरभंगा और मधुबनी को लाभ देती है, तिरहुत जो है ये सारण और चंपारण को देती है और तऊर जो है ये चंपारण को देती है, ऐसा आप देख रहे हैं। और इसके अलावा पूर्वी सोन नहर ये पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण को फायदा पहुंचाती है, यानी पानी देती है, फायदे का मतलब। तो इसमें से कौन सा आपका गलत है ये आपको बताना है। एक सौ आठवें नंबर का जो डी वाला है उसको देखिए, पूर्वी सोन नहर जो है ये पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण दिया है, जबकि यहाँ ध्यान से देखिए तो पूर्वी सोन नहर जो है ये पटना, गया, भोजपुर और औरंगाबाद वाला जो क्षेत्र है इसको लाभ देती है। इसके अलावा त्रिवेणी नहर जो है ये पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण को लाभ देती है। तो यहाँ जो पूर्वी सोन नहर का विकल्प है वही गलत है, डी वाला यहाँ आपने देखा। इसके बाद एक सौ नौ को देखते हैं, यहाँ पर बिहार के जो प्रमुख उद्योग और कारखाने हैं और उनकी जो लोकेशन है वो दी हुई है। तो थर्मल पावर स्टेशन के आगे लिखा है औरंगाबाद, रेल पहिया कारखाना के आगे लिखा है बेलापुर और छपरा, जूता कारखाना के आगे लिखा है बाटा इंडस्ट्री का वहाँ पे शोरूम है तो मोकामा, और लौ उद्योग का जो लिखा हुआ है वो गया और पूर्णिया वाला क्षेत्र है। तो बताइए इसमें से सही नहीं कौन सा है, यानी जो गलत है उसकी तलाश आपको करनी है, कौन सा होगा? तो इसका जो एक सौ नौवां है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी थर्मल पावर स्टेशन औरंगाबाद दिया है। जबकि थर्मल पावर स्टेशन अगर देखा जाए कोयला आधारित तो बरौनी में है, रेल पहिया का बेलापुर छपरा ठीक है, जूता कारखाना जो बाटा इंडिया लिमिटेड का है वो मोकामा में है, शोरूम भी है और प्लस कारखाना बनाने का भी काम होता है। तो बाकी सब ठीक है, लेकिन इसमें जो औरंगाबाद वाला दे रखा है वो गलत है, यानी थर्मल पावर स्टेशन ये बरौनी वाला होगा। इसके बाद आगे चलते हैं एक सौ दसवें नंबर के प्रश्न की ओर। यहाँ पर बिहार के जो प्रमुख मिनरल्स हैं उनके प्राप्ति का स्थान ये दिया हुआ है, इसको आपको चुनना है, इसमें से सही की तलाश करनी है, जो सही हो उसकी तलाश करनी है। तो कोयला के आगे लिखा है रोहतास, सिलीमेनाइट के आगे लिखा है भागलपुर, शीशा के आगे लिखा है औरंगाबाद और यूरेनियम के आगे लिखा है गया। यहाँ पर संभावित क्षेत्र दिए हुए हैं, मतलब यहाँ से पाए जाने की संभावना है। तो बताइए इसमें से कौन सा सही है। एक सौ दसवें का डी हो जाएगा यूरेनियम का गया, ये वाला जो है इसमें सही है, बाकी जो है वो सब गलत है। यहाँ अगर देखा जाए तो कोयला का औरंगाबाद से प्राप्ति का स्थान तय किया गया है, सिलीमेनाइट का गया से, शीशा का भागलपुर से और यूरेनियम का गया से, इस प्रकार से इसका क्रम होगा। और यहाँ गलत दिया है, बाकी सिर्फ डी वाला सही है। इसके बाद एक सौ ग्यारहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, अभिमन्यु की कार्यक्षमता भीम से दोगुनी है। अब यहाँ पे ये महाभारत हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं, ये गणित है, सामान्य गणित है और इसमें रीजनिंग का भी टच रहता है। कुल मिलाकर ये मैथमेटिक्स और रीजनिंग वाला टेस्ट है, इसमें आप खुद से हल करिएगा, यहाँ हिंट दे दिया जाएगा। देखिए अभिमन्यु की कार्यक्षमता भीम से दोगुनी है तथा भीम की कार्यक्षमता चंदन से दोगुनी है। यदि अभिमन्यु और भीम किसी काम को छह दिनों में खत्म करते हैं तो चंदन उसी काम को कितने दिनों में खत्म करेगा ये आपको बताना है। तो यहाँ पे ये स्त्री और पुरुष के अनुपात के रूप में भी आ सकता है, इस प्रकार से होता है। तो छत्तीस दिन में खत्म करेगा, चौंतीस दिन में खत्म करेगा, बत्तीस दिन में खत्म करेगा या तीस दिन में खत्म करेगा, ये आपको बताना है। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो छत्तीस दिन होगा, इसका जो ए वाला ऑप्शन है वही सही है। यहाँ आप जान रहे हैं कि अभिमन्यु की जो कार्यक्षमता है वो भीम से दोगुनी है, यानी ज्यादा है, और भीम की कार्यक्षमता चंदन से दोगुनी है, यानी सबसे ज्यादा यहाँ पे अगर देखा जाए तो अभिमन्यु की कार्यक्षमता है, उसके बाद तब भीम जो है वो दूसरे नंबर पे है और चंदन जो है ये तीसरे नंबर पे है। तो यहाँ यही पूछा गया कि जो सबसे कम कार्य क्षमता वाला व्यक्ति है यानी चंदन, वो उस काम को कितने दिनों में खत्म करेगा और बाकी जने का दिया हुआ है। तो यहाँ छत्तीस दिन इसका जो एग्जैक्ट उत्तर है वो माना जाएगा। इसके बाद एक सौ बारहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, यहाँ पर एक वृत्त के क्षेत्रफल के बारे में कहा गया है कि एक वृत्त है यानी सर्किल है और उसका क्षेत्रफल दिया है एक सौ छियानवे पाई।
पाई की वैल्यू आप जानते हैं तीन दशमलव एक चार या बाईस बटे सात आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों में से कोई एक आप रख सकते हैं। इतना वर्ग सेंटीमीटर है। तो उसकी जो दीर्घतम जीवा है उसकी लंबाई आपको सेंटीमीटर में बतानी है। दीर्घतम जीवा का मतलब समझ रहे हैं, वृत्त में सबसे बड़ी जीवा, जीवा का मतलब क्या होता है ये जान लीजिए। देखिए वृत्त अगर आप ड्रॉ करते हैं तो उसमें जो इस तरह की रेखाएं होती हैं उनको जीवा कहा जाता है। और वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा होती है वो उसका डायामीटर यानी उसका व्यास होता है, जो कि त्रिज्या का डबल होता है। तो यहाँ अगर आप त्रिज्या का कैलकुलेशन कर लें तो आपको व्यास मालूम हो जाएगा और वही आपकी दीर्घतम जीवा होगी। तो उसका जो माप होगा वो कितना होगा, एक सौ बारहवें नंबर के प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा अट्ठाईस सेंटीमीटर, इसका डी वाला होगा। याद रखिएगा वृत्त की सबसे बड़ी जीवा उसका डायमीटर यानी व्यास होता है और व्यास जो होता है वो त्रिज्या का डबल होता है। यहाँ पर देखिए रेशियो दिया है, एक्स रेशियो वाई जो है ये फाइव रेशियो टू है यानी पाँच अनुपात दो का है। अब यहाँ पे एक समीकरण दे रखा है, वो है X Y plus Y square. यहाँ समीकरण को आप देख सकते हैं X Y plus Y square upon X square minus Y square, इस प्रकार से दिया हुआ है। अब यहाँ पर अगर आप देखिए ध्यान से इसको, तो इसमें से आप y कॉमन ले सकते हैं। Y को अगर आप कॉमन ले लें तो यहाँ पर x प्लस वाई ऊपर बचेगा और नीचे आप यहाँ x square minus minus Y square को सर्वसमिका का जो सूत्र होता है उसके हिसाब से अगर तोड़ लीजिए तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा x प्लस वाई और दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा x माइनस वाई। अब x प्लस वाई जो है ये ऊपर वाले x प्लस वाई से कैंसिल हो जाएगा, यानी इस पूरे समीकरण का जो सरल रूप है वो y बटे एक्स माइनस वाई है। अब y बटे एक्स माइनस वाई आपको समीकरण का सरल रूप प्राप्त हो गया और यहाँ से आप इसका रेशियो जो है उसको कैलकुलेट कर लीजिए और इसका मान निकाल लीजिए। तो इसका मान प्राप्त कितना होगा, इसमें से कौन सा विकल्प सही होना चाहिए? यहाँ पर एक सौ तेरहवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी वाला, यानी दो बटे तीन। इसका जो करेक्ट आंसर है वो दो बटे तीन होगा। इसके बाद आप एक सौ चौदहवें नंबर के प्रश्न को देख रहे हैं, इसमें कहा जा रहा है कि x minus one upon x is equal to four ऐसे दिया हुआ है, एक्स माइनस एक बटे एक्स इज इक्वल टू चार दिया है और उसके बाद यहाँ दिया हुआ है x plus one upon x का मान आपको बताना है। X plus one upon x का मान आपको यहाँ ज्ञात करना है। तो x का मान अगर आपको मालूम रहे तो आप किसी भी चीज़ का इसमें कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो x का मान निकालने का सामान्य तरीका यही है कि इसका इधर पक्षांतर कर दीजिए। कहने का मतलब ये है कि ये जो x minus one upon x दिखाई दे रहा है इज इक्वल टू फोर, इस प्रकार से आपका इक्वेशन है। इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये फोर एक्स हो जाएगा। इस एक्स को उधर या तो स्थानांतरित कर दीजिए या इस चार एक्स को इधर लेते आइए, पक्षांतर वगैरह करके एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल लीजिए और इसको इसमें रख दीजिए, तो आपको जितना मान प्राप्त होगा वही आपका आंसर होगा। तो इसमें से जो करेक्ट मान है वो कितना होगा, एक सौ चौदहवें का एग्जैक्ट वैल्यू होगी सी वाला, यानी दो करणी में पाँच, टू अंडर रूट फाइव, ये इसका मान होगा। इसके बाद देखिए अगले वाले में कहा गया है, यहाँ जो डैश लगा हुआ है ना इसको आप माइनस मत समझिएगा, ये डैश है, ये माइनस का चिन्ह नहीं है, गणित में इसका भी महत्व होता है, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। तो यहाँ ये नेगेटिव नहीं है, ये सब पॉजिटिव है। इसके बाद देखिए यहाँ एक सौ पंद्रहवें वाले में कहा गया है कि यदि पांच खिलौनों को पांच खिलौनों की लागत से बेचा गया, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा प्रश्न को पढ़ने में दिक्कत हुई है, चार खिलौनों को पांच खिलौनों की लागत से बेचा गया, मतलब चार खिलौने हैं उनको पांच खिलौनों का दाम जो है वसूल कर बेचा गया है, तो प्रतिशत लाभ कितना होगा, यहाँ पे प्रॉफिट कितना होगा ये आपको बताना है। तो लाभ का जो सूत्र है उसको लगा दीजिएगा। इसका जो करेक्ट आंसर है एक सौ पंद्रहवें का वो हो जाएगा सी वाला, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट, ये इसका एग्जैक्ट उत्तर होगा। इसके बाद रेलगाड़ी वाला यहाँ फिर से आ गया, 150 मीटर लंबी रेलगाड़ी है और विपरीत दिशा में 15 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आ रहे एक व्यक्ति को करीब इकहत्तर बटे पाँच माफ कीजिएगा, ये इकहत्तर बटे पाँच नहीं है, ये सात सही एक बटे पाँच है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा ये अलग ढंग से लिखा हुआ है, सेवन सही वन अपान फाइव इस प्रकार से ये लिखा है। तो इतने सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की चाल आपको ज्ञात करनी है, तो सात सही एक बटे पाँच को पहले तो आप सामान्य भिन्न में तब्दील कर लीजिए। यहाँ पे पाँच सते पैंतीस एक छत्तीस हो जाएगा, तो छत्तीस बटे पाँच ये सेकंड में है, चाहे तो आप इसे पॉइंट में निकाल सकते हैं डिवाइड करके। अब इसके बाद अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो इसका जो एग्जैक्ट मान होगा वो इसमें से एक सौ सोलह का हो जाएगा, ए वाला, यानी साठ किलोमीटर पर घंटे में ये रेलगाड़ी की चाल को मीजर किया गया है। इसके बाद एक सौ सत्रहवें प्रश्न को देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि एक आयताकार क्षेत्र की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात छह अनुपात चार है और उसका क्षेत्रफल आठ सौ चौंसठ वर्ग मीटर है, तो क्षेत्र का परिमाप आप ज्ञात कीजिए। यहाँ पर परिमाप दिया हुआ है अस्सी मीटर, एक सौ दस मीटर, एक सौ बीस मीटर और एक सौ चालीस मीटर। तो आप जानते हैं कि यहाँ लंबाई चौड़ाई का अनुपात जो है वो छः चार दिया है, तो आप पहले क्षेत्रफल निकाल सकते हैं या लंबाई चौड़ाई ही रहने दीजिए, उतने में ही इसको कैलकुलेट कर लीजिए। जो आयत का परिमाप का सूत्र होता है उसको अगर आप लगा देंगे तो ये आराम से निकल जाएगा। इसमें से जो फार्मूला लगाने पर मान आएगा वो प्राप्त होगा सी वाला, यानी एक सौ बीस मीटर। इसके बाद एक सौ अट्ठारहवें को देखिए, इसमें कहा गया एक श्रेणी दी हुई है छः दस सोलह चौबीस पैंतीस अड़तालीस और तिरसठ। अगला वाला अंक क्या होगा ये आपको बताना है, तो इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो इसका जो एग्जैक्ट उत्तर है वो होगा ए वाला, यानी इक्यासी अगला अंक इसमें प्राप्त होगा। इसे आप देख रहे हैं। इसी क्रम में एक सौ उन्नीसवें को देखिए, यहाँ पानी और टंकी वाला क्वेश्चन फिर से आ गया। एक पाइप किसी टंकी को छः घंटे में भर सकता है और उसी टंकी को कोई दूसरा पाइप जो है वो पाँच घंटे में खाली कर सकता है। तो यदि टंकी पूरी भरी हुई हो और दोनों पाइपों को एक साथ, यानी उसमें पाइपों में नल लगे हुए हैं, ऐसे नहीं कि सिर्फ पाइप ही है, तो उन दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए, यानी पानी आना और निकलना शुरू हो जाए, तो टंकी को कितने घंटे खाली होने में लगेगा ये आपको बताना है। यहाँ जो समय दिया है वो आप देख रहे हैं, बीस घंटा है, पच्चीस घंटा है, तीस घंटा है और पैंतीस घंटा है। तो इसमें से तीस घंटे का समय उसको लगेगा, मतलब एक जो है वो भर रहा है और दूसरा खाली कर रहा है, तो यहाँ जो पैंतीस घंटे का टाइम है वो उसको लग जाएगा। इसके बाद एक सौ बीसवें नंबर के प्रश्न में देखिए, यहाँ पर घातांक वाला प्रश्न दिया है। देखिए यहाँ कहा गया है कि दो की पावर तीन और उसके ऊपर एक और पावर लगी हुई है दो, और इसके बाद लिखा है चार की पावर एक्स, तो पाँच की घात एक्स किसके बराबर है ये आपको बताना है। तो इसके लिए जरूरी है कि पहले आप एक्स का मान निकालिए। तो एक्स का मान आप निकालेंगे कैसे? निकालेंगे ऐसे कि पहले तो इधर वाला जो है ये घात के ऊपर जब घात चढ़ी रहती है तो गुणा कर दिया जाता है, मतलब यहाँ दो तिहाई छः, दो की घात छः हो जाएगी। और यहाँ चार को आप क्या लिख सकते हैं, दो की घात दो लिख सकते हैं, और एक यक्स पहले से ही है तो दो और यक्स का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ दो की घात दो यक्स हो जाएगी, तो छः बराबर दो यक्स हो जाएगा। यहाँ नीचे का आधार समान है तो घातों को आपस में तुलना कर देंगे, यानी कहने का मतलब क्या है, छः बराबर दो यक्स हो जाएगा। अब दो को इधर ट्रांसफर कर दीजिए, तो छः में दो से डिवाइड कर देंगे, यक्स का मान कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। अब यक्स का मान अगर तीन है तो पाँच की घात तीन, यानी पाँच पचे पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, तो इसमें जो आंसर है वो कौन सा होगा, डी वाला होगा, यानी एक सौ पच्चीस वाला होगा। आगे चलते हैं एक सौ इक्कीसवें को देखिए, यहाँ पर कहा गया है, अब यहाँ से करंट अफेयर का क्वेश्चन है, एक सौ पचास तक करंट अफेयर चलेगा। तो यहाँ ये कहा गया कि अठारह दिसंबर की जो तारीख है, अठारह दिसंबर दो हज़ार बीस को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया गया है, और इस दिवस का थीम क्या था ये आपको बताना है। तो यहाँ लिखा हुआ है री मैनेजिंग ह्यूमन एबिलिटी या री मैनेजिंग ह्यूमन मोबिलिटी, री कौन सा, यहाँ आप देख सकते हैं रिकॉग्नाइजिंग ह्यूमन एबिलिटी या रिकॉग्नाइजिंग ह्यूमन मोबिलिटी, मतलब एक जगह री मैनेजिंग लिखा हुआ है और दूसरी जगह रिकॉग्नाइजिंग दिया हुआ है, और उसके साथ साथ जो ह्यूमन एबिलिटी और मोबिलिटी का कॉम्बिनेशन है उसको आपको सेलेक्ट करना है, कौन सा होगा, मतलब इसमें से थीम कौन सा है। तो 121 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा री मैनेजिंग ह्यूमन मोबिलिटी, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही। इसके बाद एक सौ बाईसवें को देखिए, सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मशहूर हस्तियों की सूची में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है उस व्यक्ति का नाम आपको देखना है, और उसके साथ साथ महारत्न कंपनी का नाम आपको बताना है जो कि golden peacock environment management award 2020 की विजेता है। यहाँ नीचे विकल्प आप देख रहे हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा डी वाला, कॉइली जेनर और सेल इंडिया लिमिटेड, ये इसका करेक्ट ऑप्शन होगा।
इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ हमने डी को चुना। 123 को देखिए, हाल ही में किसे नासा के स्पेस एक्स क्रू थ्री मिशन का कमांडर चुना गया है? ये मैथ्यू डोमिनिक है या मथायस मोरर है या राजा चारी है या वॉरेन होबर्स, होबर्ग है, इसमें से नाम दिया हुआ है। तो 123 का जो करेक्ट आंसर है वो राजा चारी होगा। यहाँ ये जो नाम, नाम दिया है ये सही है। इसके बाद देखिए 124 को, इसमें कहा गया है कि हाल ही में किसे एशिया प्रशांत प्रसारण संघ का उपाध्यक्ष चुना गया है और हाल ही में इंडिया कोस्ट गार्ड के ओपीवी सुजीत को कहाँ पर कमीशन किया गया है, वो स्थान का नाम आपको बताना है। तो देख लीजिए 124 व्यक्ति का नाम और स्थान का नाम दिया हुआ है। इसका जो करेक्ट पेयर होगा वो हो जाएगा शशि शेखर और शशि शेखर वेम्पति और गोवा। इसमें जो लास्ट वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं ये वाला, यही सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ अगर आप ध्यान देना चाहें तो शशि शेखर वेम्पति जो है ये प्रसार भारती के पूर्व सीईओ हैं, इससे पहले कि इनकी पदवी यहाँ आप देख सकते हैं। इसके बाद 125 को देखिए, हाल ही में मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स रिपोर्ट 2020 जो है ये जारी की गई है और भारत इसमें कौन सी पोजीशन पे है ये आपको बताना है। यहाँ रैंक दी हुई है तो 125 का हो जाएगा ई वाला, उपरोक्त में से कोई नहीं, या एक से ज़्यादा, तो एक से ज़्यादा हो नहीं सकता, इसमें से कोई नहीं। भारत को एक सौ इकतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है और यह रिपोर्ट जो है ये संयुक्त विकास जो कार्यक्रम है, मतलब संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, उसके द्वारा जारी की जाती है। इसके बाद आगे चलते हैं, यानी यूएनडीपी के द्वारा ये जारी होती है। हाल ही में किसे माल्डोवा का राष्ट्रपति चुना गया है और भारत के परम सिद्धि ने दुनिया के 500 सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो परम सिद्धि क्या है? ये भारत का सुपर कंप्यूटर है और दुनिया के जो 500 टॉप सुपर कंप्यूटर है उसमें इसकी रैंक बतानी है। तो देख लीजिए यहाँ दो चीजें हैं, यहाँ व्यक्ति का नाम और कंप्यूटर की रैंक बतानी है। 126 का करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका हो जाएगा सी वाला, यानी माया सैंडू और तिरसठवीं रैंक। माया सैंडू और तिरसठवीं रैंक जो है इसकी सही होगी। 127 को देखिए, हाल ही में किस संस्था ने मोबाइल प्रीमियर लीग स्पोर्ट के साथ साझेदारी करने की घोषणा की है और हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? ये कौन सा पेयर होगा इसमें से देख लीजिए। तो 127 का हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब ये है कि भारतीय क्रिकेट क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड और सुदीप त्यागी, ये वाला जो पेयर है ये परफेक्ट है। इसके बाद 128 को देखिए, मालाबार अभ्यास 2020 का दूसरा संस्करण शुरू किया गया है और कहाँ शुरू हुआ है ये आपको बताना है। और किसे इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है उस व्यक्ति का नाम भी आपको बताना है। तो 128 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा अरब सागर और स्मृति मंधाना। यहाँ पे अरब सागर और स्मृति मंधाना वाला जो ऑप्शन है वो सही है। 129 को देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया है और हाल ही में जो फार्मूला वन तुर्की ग्रैंड प्रिक्स है उसको जीतने वाला कौन है? तो यहाँ नाम दिया है, राज्य का नाम है और व्यक्ति का नाम है, इसमें से पेयर कौन सा होगा? तो 129 का हो जाएगा राजस्थान और लुइस हैमिल्टन। राजस्थान और लुइस हैमिल्टन, यानी बी वाला जो इसका ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद चलते हैं 130 की ओर। इसमें कहा गया है कि हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन ने आठवीं ब्रिक्स एसटीआई मंत्री स्तरीय जो बैठक है उसमें हिस्सा लिया है। इस बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है यहाँ ये आपको बताना है। तो 130 को देख लीजिए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। डॉक्टर हर्षवर्धन ने आठवीं जो ब्रिक्स एसटीआई मंत्री स्तरीय बैठक है उसमें हिस्सा लिया है और इस बैठक की अध्यक्षता, इसमें देश का नाम दिया ही नहीं था, रूस ने की है, रशिया के द्वारा इसको किया गया है। तो यहाँ ई वाला विकल्प सही होता है। एक सौ इकतीसवें को देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि हाल ही में महाराष्ट्र की किस झील को रामसर साइट के तौर पर चुना गया है और हाल ही में किसने international international children peace prize 2020 को जीता है। ये दोनों चीजें आपको बतानी है। तो यहाँ लोनार झील और ग्रेटा थुनबर्ग का नाम दिया है, इसी प्रकार से उपवन झील और सादत रहमान का नाम दिया है। तो ये विकल्प है, इन्हें आप देख लीजिए। एक सौ इकतीसवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा लोनार झील और सादत रहमान। लोनार झील और सादत रहमान, ये वाला ऑप्शन इसका सही होगा। ग्रेटा थुनबर्ग को यहाँ मत चुन ली, चुन लीजिएगा।
उनका संबंध पर्यावरण से। इसके बाद आगे चलते हैं एक को देखिए। हाल ही में पूर्व सीएम संचमन लिम्बू, इनका देहांत हो गया। ये किस राज्य से जुड़े हुए थे ये आपको बताना है। तो 132 का ये आप भी जानते हैं, सिक्किम क्षेत्र था, मतलब सिक्किम राज्य था, इससे इनका संबंध था। इसके बाद आगे चलते हैं 133 को देखिए, आयुष्मान सहकार योजना ये किस केंद्रीय मंत्री ने शुरू की है और हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मो विद्युत पोर्टल के पोर्टल का शुभारंभ किया है? ये दो चीजें इसमें दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ 133 को आप देख रहे हैं, मो वाली जितनी भी पहल है ये ओडिशा करता है, तो ओडिशा आप यहाँ आराम से पकड़ सकते हैं। और नरेंद्र सिंह तोमर जो है इन्होंने इस आयुष्मान सहकार योजना का उद्घाटन किया है। तो यहाँ नरेंद्र सिंह तोमर और ओडिशा वाला जो पेयर है वही सही होगा, यानी ए वाला इसका विकल्प है। इसके बाद 134 को देखिए, इसमें कहा गया है कि हाल ही में portrait of power half a century of being a ring side, इस प्रकार का ये नाम है, लंबा चौड़ा, ये किताब का नाम है। ये किसकी आत्मकथा है ये आपको बताना है, मतलब इसे विमोचित किया गया है और इसकी ये किसकी आत्मकथा है आपको इसमें से चुनना है। उर्जित पटेल की है, अमर्त्य सेन की है, सुरजीत भल्ला की है या रघुराम जी राजन की है, इसमें से किसका होगा? तो देखिए ये ई वाला होगा, मतलब कोई नहीं इसमें से। इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए? ये एन के सिंह की आत्मकथा है, जाने माने अर्थशास्त्री और नौकरशाह नंद किशोर सिंह ने इसका विमोचन किया है और इस लंबी चौड़ी किताब का नाम यहाँ पर आप देख रहे हैं, एन के सिंह की आत्मकथा है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ अगर 135 को आप देखें तो इसमें कहा गया है कि हाल ही में भारत की किस निशानेबाज ने इंटरनेशनल एयर राइफल चैंपियनशिप में महिलाओं की स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है और किस राज्य के, के जो राज्यपाल हैं उन्होंने महिलाओं की सुरक्षा के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट इसको शुरू किया है। यहाँ नाम दिया है यशस्विनी सिंह देशवाल है और मध्य प्रदेश है। इसी प्रकार से इलावेलियन वलियान है और यूपी का नाम दिया है, एमपी का नाम दिया है, इसी में पेयर बना हुआ है। बताइए कौन सा होगा? 135 तो इलावेलियन वलाली, वलारिवन इन्हें कहा जाता है और उत्तर प्रदेश, ये वाला जो पेयर है ये सही है, अर्थात इसमें जो सी वाला विकल्प है वो सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 136 को देखिए। 136 में ये कहा गया है कि हाल ही में जारी एशिया पावर इंडेक्स 2020, इसमें भारत का कौन सा स्थान है और हाल ही में किसे भारतीय बैंक संघ का अध्यक्ष चुना गया है, ये चीज आपको बतानी है। तो इसका 136 का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला। ये चौथे स्थान पर भारत इसमें है और उसके साथ साथ राजकिरण राय ये जो है यहाँ पे भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष चुने गए। 137 को देखिए, हाल ही हाल ही में किसे वाइल्ड, यहाँ आप नीचे देख रहे हैं, wild life photographer of the year इस पुरस्कार से नवाजा गया है और किसे अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ का अंतरिम अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है। ये दो नाम आपको इसमें से चुनने हैं। तो 137 का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। ऐश्वर्या श्रीधर जो है ये वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर के तौर पे यहाँ सम्मानित हुई है और माइकल ईरानी जो है यहाँ पे ये अंतरिम अध्यक्ष चुनी गई है। तो इनका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 138 को देखिए, हाल ही में सोलोन बाई जेनोकोव ये जो है ये राष्ट्रपति के पद से इस्तीफा दे दिए हैं। अब ये किस देश से संबंधित है ये आपको बताना है। यहाँ कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, इसके अलावा उज्बेकिस्तान, इस प्रकार से ये जो लैंड लॉक कंट्रीज हैं इनके नाम दिए हैं। बताइए कौन सा होगा? तो 138 का जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा, किर्गिस्तान। ये वाला जो स्थान है यहाँ से, मतलब इस देश के राष्ट्रपति थे और वहां से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में किस राज्य ने एक ग्रीनफील्ड जिंक स्मेल्टर स्थापित करने के लिए हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और हाल ही में किस बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए द हेल्दी लाइफ प्रोग्राम को लॉन्च किया है। ये आपको दो चीजें इसमें बतानी है। तो 139 का जो करेक्ट आंसर है वो ई वाला हो जाएगा। इसमें से कोई भी पेयर जो है वो सही मैच नहीं कर रहा है। सही क्या होगा? गुजरात और एचडीएफसी बैंक, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। गुजरात सरकार ने राज्य और राज्य में ग्रीनफील्ड जो जिंक स्मेल्टर है उसको स्थापित करने के लिए वेदांत समूह की जो फर्म है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, उसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और गुजरात में स्थापित होने वाला ये दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीनफील्ड जिंक स्मेल्टर होगा, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इसमें कोई भी जो पेयर है वो सही नहीं है। इसका सही क्या होगा? गुजरात और एचडीएफसी बैंक होगा। इसके बाद 140 को देखिए, यहाँ पर नृत्यांगना शोभा नायडू, इनका हाल ही में देहांत हो गया है। ये नृत्य की किस शैली से संबंधित है ये आपको बताना है। तो देखिए जो प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है वो पंच तत्वों पर आधारित है, मतलब जो क्षिति जल पावक गगन समीर, ये पंच तत्व हैं, इनसे इन नृत्यों का संबंध है। यानी हर नृत्य का अपना एक विशेषता है। कुछ जो है वो अग्नि तत्व वाले हैं, कुछ जल तत्व वाले हैं, कुछ पृथ्वी तत्व वाले हैं, इस प्रकार से। फिलहाल ये किससे संबंधित है? भरतनाट्यम से, कुचिपुड़ी से, मणिपुरी से या कथक से? इसमें से कौन सा होगा? तो एक जो है इसका कुचिपुड़ी हो जाएगा, ये वाला जो इसका ऑप्शन है वो सही होगा। इसके बाद 141 को देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मोबाइल टावर टेस्टिंग लैब को लॉन्च किया है और कौन सा राज्य पूरी तरह से हाईटेक क्लासरूम वाला देश का पहला राज्य बन गया है, ये भी आपको देखना है। तो 141 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा हरियाणा और केरल, यानी डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 142 को देखिए, इसमें कहा गया है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसके लिए सॉवरेन बांड जारी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है और कौन सा एयरपोर्ट फाइव स्टार कोविड 19 रैंकिंग पाने वाला या रेटिंग पाने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट बन गया है, उसको भी आपको बताना है। तो यहाँ देख लीजिए 142 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा मैक्सिको और फ्यूमिसिनो एयरपोर्ट। यहाँ जो नाम दिया है इसमें मैक्सिको और फ्यूमिसिनो एयरपोर्ट जो है ये वाला सही है। इसके बाद 143 को देखिए, टाइटन कंपनी ने किस बैंक के साथ भारत की सबसे पहली संपर्क रहित भुगतान घड़ी टाइटन पे लॉन्च करने की साझेदारी की है और किस राज्य सरकार ने माई फैमिली माई रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम का जो अभियान है उसको शुरू किया है। ये चीजें दी हुई है। टाइटन जो है वो टाटा का अपना एक प्रोडक्ट है और ये घड़ियां बनाने का काम करता है, तो ये एक इसकी पहल है, इसे देख लीजिए। 143 इसका हो जाएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और महाराष्ट्र, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और महाराष्ट्र यानी बी वाला। इसके बाद 144 को देखिए, हाल ही में किसे राज्यसभा का उपसभापति चुना गया है और हाल ही में किसे विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक चुना गया है, ये दो चीजें हैं। तो देख लीजिए 144 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कोई भी सही नहीं है, जितने नाम, नाम दिए हैं वो सब के सब यहाँ गलत हो रहे हैं। इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा हरिवंश नारायण सिंह और राजेश खुल्लर। यहाँ विकल्प में कहीं नहीं दिया है, हरिवंश नारायण सिंह और राजेश खुल्लर। हरिवंश नारायण सिंह जो है इन्हें दो, दोबारा राज्यसभा का उपसभापति चुना गया है और 1988 बैच के जो आईएएस ऑफिसर है राजेश खुल्लर, इनको विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक चुना गया है। इस प्रकार से आप देख रहे हैं। इसके बाद आगे चलते हैं 145 को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि हाल ही में किसे भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का चेयरपर्सन नियुक्त किया गया है और हाल ही में किसने यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता है। ये दो चीजें हैं। तो सुभाष कामत और नाओमी ओसाका का नाम आता है, रोहित गुप्ता और नाओमी ओसाका का नाम आता है, सुभाष कामत और विक्टोरिया अजारेंका का नाम आता है और रोहित गुप्ता और विक्टोरिया अजारेंका का नाम आता है। यहाँ ये दिया हुआ है, इसे देखकर बताइए। तो 145 का जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा, यानी सुभाष कामत और नाओमी ओसाका, ये आपने देखा। इसके बाद 146 को देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि हाल ही में किसी ई बाई गो नाम का जो नया ब्रांड एम्बेसडर है, मतलब ई बाई गो ये जो ब्रांड है इसका एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। ऐसे व्यक्ति कौन है और किस बैंक ने सशस्त्र बलों के जवानों के लिए शौर्य केजीसी नाम का जो कार्ड है उसको लॉन्च किया है। तो व्यक्ति का नाम और बैंक का नाम आपको बताना है। 146 का जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि हरभजन सिंह और एचडीएफसी बैंक, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं 147 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया one sun one world one grid योजना ये किसके द्वारा घोषित की गई है और किसे अभी गो एयर का सीईओ अपॉइंट किया गया है, उस व्यक्ति का नाम भी आपको बताना है। तो यहाँ राजनेता और व्यक्ति का नाम आपको चुनना है। 147 का हो जाएगा बी वाला, नरेंद्र मोदी और कौशिक खोना, यहाँ जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद 148 को देखते हैं, हाल ही में किस देश ने एरो टू बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर इसका सफल परीक्षण किया है और हाल ही में किसे इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का गैर कार्यकारी अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है। ये दोनों चीजें आपको बतानी है। तो यहाँ 148 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, इसराइल और एस एस मुंद्रा, ये इसका सही विकल्प होगा। इसके बाद 149 को देखिए, W G D P women connect challenge इसको किस संस्था ने लॉन्च किया है और हाल ही में किसे स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया है, ये दो चीजें आपको बतानी है। तो 149 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका रिलायंस फाउंडेशन और सोममंडल, रिलायंस फाउंडेशन और सोममंडल यानी ए वाला जो इसका ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद 150 को देखिए, लास्ट क्वेश्चन, इसमें कहा जा रहा है कि हाल ही में किस पेमेंट बैंक ने या पेमेंट ऐप ने भारत की पहली pocket Android point of sale, ये डिवाइस का नाम है, pocket Android point of sale device को लॉन्च किया है और कौन सा शहर ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकॉन इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है। इसमें से दोनों जो पेयर है उसको आपको चुनना है। तो देख लीजिए 150 का हो जाएगा पेटीएम और मुंबई, ये पेटीएम और मुंबई वाला जो पेयर है ये सही है। और इसके साथ ही ये 150 का जो मॉक टेस्ट है ये खत्म होता है। और तब तक के लिए नमस्कार।